गणमान्य अतिथिगण, मीडिया के मेरे साथियों, देवियों व सज्जनों, आज इंडियन नेवल शिप विक्रांत की कमीशनिंग के ऐतिहासिक अवसर पर माननीय प्रधानमंत्री जी का हम सबके बीच होना हम सभी के लिए एक प्रसन्नता का प्रसंग है। अपने बिजी शेड्यूल में से समय निकालकर आपने यहाँ अपनी गरिमामयी उपस्थिति प्रदान की है। मैं आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। अमृतकाल के प्रारंभ में INS Vikrant की कमीशनिंग अगले 25 वर्षों में राष्ट्र की सुरक्षा के हमारे मजबूत संकल्प को दोहराती है। INS Vikrant एक एस्पिरेशनल और सेल्फ रिलायंट इंडिया का एक एक्सेप्शनल सिंबल है। यह एक आइकन है राष्ट्र के गौरव का, राष्ट्र की शक्ति का और राष्ट्र के संकल्प का। इसकी कमीशनिंग इंडिजिनस वारशिप और कंस्ट्रक्शन की राह में एक अनप्रेसिडेंटेड अचीवमेंट है। जैसा कि आप सभी नेवी के ट्रेडिशन से अच्छी तरह अवगत हैं, ओल्ड शिप्स नेवर डाई। 1971 के युद्ध में अपनी शानदार भूमिका निभाने वाले विक्रांत का यह नया अवतार अमृतकाल की उपलब्धि के साथ साथ हमारे फ्रीडम फाइटर्स और ब्रेव सोल्जर्स को भी एक विनम्र श्रद्धांजलि है। साथियों, बदलते समय और परिस्थितियों के अनुसार अनइंटरप्टेड मैरीटाइम ट्रेड के संचालन के लिए भारत के मैरीटाइम इंटरेस्ट को सिक्योर रखना इंडियन नेवी की सिग्निफिकेंट रिस्पांसिबिलिटी है। मुझे पूरा पूरा विश्वास है कि इस जिम्मेदारी के एग्जीक्यूशन के लिए एयरक्राफ्ट कैरियर से बेहतर माध्यम और कुछ नहीं हो सकता है। भारतीय नौसेना नेशनल अथवा इंटरनेशनल लेवल क्राइसिस में फर्स्ट रेस्पॉन्डर के रूप में हमेशा तैयार रहती है। INS Vikrant की कमीशनिंग से नौसेना की कैपेबिलिटी में और अधिक वृद्धि होगी। मित्रों, INS Vikrant की कमीशनिंग इस बात की पुष्टि है कि आत्मनिर्भर भारत का हमारा प्रयास कोई आइसोलेटेड पॉलिसी नहीं है। यह माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में भारत में हो रहे विशाल ट्रांसफॉर्मेटिव चेंजेस का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। इस विशाल लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए सरकार ने health, education, agriculture, trade, transport, communication आदि समस्त क्षेत्रों में पाथ ब्रेकिंग चेंजेस किए हैं। डिफेंस सेक्टर की बात करें तो सरकार ने defence production policy and export promotion policy में सुधार किए हैं। डिफेंस सेक्टर में FDI की लिमिट को बढ़ाया है और डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर्स डेवलप करने जैसे महत्वपूर्ण प्रयास किए हैं। इसके साथ इस वर्ष कैपिटल एक्विजिशन बजट का 68% यानी लगभग 85,000 करोड़ रुपए डोमेस्टिक इंडस्ट्री के लिए निर्धारित किया जाना, आर्म फोर्सेस और डीपीएसयू द्वारा इंपोर्ट्स को मिनिमाइज करने के लिए 3-3 पॉजिटिव इंडिजनाइजेशन लिस्ट जारी किया जाना भी डिफेंस सेक्टर में आत्मनिर्भरता की ओर उठाए गए ये हमारे महत्वपूर्ण कदम हैं। हमारा मिशन केवल मेक इन इंडिया ही नहीं बल्कि मेक फॉर the world है। यह है। पिछले वर्ष में हुए 400 बिलियन डॉलर से अधिक के एक्सपोर्ट इसके प्रमाण हैं। हम जैसे जैसे 5 ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी की ओर तेजी से आगे बढ़ रहे हैं, आने वाले समय में ग्लोबल ट्रेड में हमारा शेयर बढ़ेगा। ग्लोबल ट्रेड में शेयर बढ़ेगा तो इसका एक बड़ा हिस्सा अनिवार्य रूप से मैरीटाइम रूट से होगा। ऐसे में हमारी सिक्योरिटी हो अथवा इकोनॉमिक इंटरेस्ट, दोनों ही दृष्टियों से यह INS Vikrant हमारे लिए अत्यंत महत्वपूर्ण साबित होगा, ऐसा मेरा विश्वास है। मित्रों, हमारे फ्रेंडली फॉरेन कंट्रीज के लिए यह कमीशनिंग एक आश्वासन भी है कि हम हमारी कलेक्टिव सिक्योरिटी की जरूरतों को पूरा करने में पूरी तरह से सक्षम हैं। हम एक free, open and inclusive Indo Pacific में विश्वास रखते हैं। इस संबंध में हमारे प्रयास माननीय प्रधानमंत्री जी के विजन सागर यानी security and growth for all in the region से गाइडेड है। इस ऐतिहासिक अवसर पर मैं इंडियन नेवी और कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड के कोलैबोरेटिव एफर्ट्स की सराहना करता हूं। साथ ही महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट से जुड़े समस्त कर्मयोगियों की भी मैं प्रशंसा करता हूं। Chief of the naval staff Admiral R Harikumar और उनकी पूरी टीम की विक्रांत की कमीशनिंग में फोकस्ड एफर्ट्स के लिए मैं सराहना करता हूं। मैं पुनः माननीय प्रधानमंत्री जी के प्रति अपना आभार व्यक्त करता हूं, जिनकी लीडरशिप और डायरेक्शन के चलते आज हम इस मुकाम पर पहुंचे हैं। हम भविष्य में निरंतर आपके गाइडेंस की आशा करते हैं। मैं INS Vikrant के कैप्टन और क्रू के भविष्य के प्रयासों में सफलता की कामना करता हूं। ईश्वर आपको हर परिस्थितियों में अजेय रखें। शं नो वरुणः, may the Lord of the water be auspicious unto us की कामना के साथ मैं अपना निवेदन समाप्त करता हूं। लोका समस्ता सुखिनो भवन्तु। वलरे नन्नी। जय हिंद।
The journey from a dream to deliverance culminates today, right here, right now, in front of us. How fortunate are we to be present here to witness a golden moment for our nation. INS Vikrant is a testimony to the passion and vision of our Navy veterans, a testimony to the relentless pursuit of excellence by our warship designers, a testimony to the years of dedication and shipbuilding expertise of Cochin Shipyard, and a crowning achievement of Indian industry and MSMEs. देवियों और सज्जनों, आधुनिकीकरण और स्वदेशीकरण के मार्ग पर चलते हुए भारतीय नौसेना ने आज एक नए मुकाम को हासिल किया है। भारत सरकार के मेक इन इंडिया और आत्मनिर्भर भारत की नीतियों पर आधारित विकास की नींव अब फलीभूत होते दिखाई दे रही है। तो आइए भारतीय नौसेना के इस सफर को एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म के माध्यम से देखें।
The Prime Minister of India's vision of Make in India and Atmanirbhar Bharat has led to self-reliance on land, at sea and in the air.
Defence से जुड़ी हर छोटी छोटी जरूरत के लिए विदेशों पर निर्भरता हमारे देश के स्वाभिमान, हमारे आर्थिक नुकसान के साथ ही रणनीतिक रूप से बहुत ज्यादा गंभीर खतरा है। इस स्थिति से देश को बाहर निकालने के लिए 2014 के बाद हमने मिशन मोड पर काम शुरू किया है। बीते दशकों की अप्रोच से सीखते हुए आज हम सबका प्रयास उसकी ताकत से नए डिफेंस इकोसिस्टम का विकास कर रहे हैं।
The course towards Atmanirbharta has been charted by the Government of India's transformational initiatives. Positive indigenization lists promote indigenous development and design. Dedicated defense corridors boost defense production. Increase in FDI through the automatic route enhances access to modern technologies. The iDEX ecosystem supports advanced research and development. Every platform since 2014 has seen increased indigenization, creating greater opportunities for Indian industries both within and outside India.
We are now a three-dimensional Atmanirbhar Navy capable of operating across the spectrum of naval operations, from disaster relief to all-out combat. Our transformation from a buyer's to a builder's navy has been inspired by a rich maritime legacy of indigenous design and construction. Today, there are 39 ships and submarines under construction in Indian shipyards. 49 more platforms have been accorded acceptance of necessity. Our future submarine program will be our largest Atmanirbhar project. Being vocal for local has led to innovation and skill development, contributing to Startup India. Atmanirbhar Bharat has not only created robust infrastructure, it has made us think bigger and bolder. What better proof than Vikrant? Named after our first carrier, the legendary Vikrant, that played a decisive role in 1971, she will be the fourth aircraft carrier to fly the white ensign. Designed by the Indian Navy's Warship Design Bureau and built by Cochin Shipyard Limited, we now belong to a select group of countries with the capability of indigenously designing and building an aircraft carrier. Her 26,000 tons of warship-grade steel has been developed by DRDO and produced by the Steel Authority of India. Vikrant's 76% indigenous content has been achieved through partnerships with over 90 Indian OEMs, more than 100 MSMEs, and over 500 ancillary industries. Above all, Vikrant has provided direct employment for 2,000 personnel in CSL and indirect employment for 13,000 towards plowback effect to the Indian economy.
आपका लक्ष्य होना चाहिए कि भारत का जब अपनी आजादी के 100 वर्ष का पर्व मनाए, उस समय हमारी नौसेना एक अभूतपूर्व ऊंचाई पर हो।
As India powers towards a blue economy, Vikrant will strengthen the Navy's capabilities and be a force multiplier in both defensive and offensive roles.
630, engage.
I now request the commanding officer of INS Vikrant, Captain Vidyadhar Harke, to declare and proclaim the commissioning warrant of INS Vikrant.
Commissioning आदेश। जबकि भारत सरकार ने भारतीय नौसेना पोत विक्रांत को कमीशन करने का निर्णय लिया है, आपको यह निर्देश दिया जाता है कि आप आगे बढ़ के इस युद्ध पोत को सितंबर 2022 के दूसरे दिन पर कमीशन करें अथवा परिस्थिति अनुसार शीघ्र शीघ्र कमीशन करें। भारतीय नौसेना पोत विक्रांत को ध्वज अधिकारी दक्षिण नौसेना कमान के द्वारा प्रशासित किया जाएगा। मेरे द्वारा जारित 2 सितंबर 2022। हस्ताक्षर आर हरिकुमार, एडमिरल, नौसेना अध्यक्ष।
कितना बड़ा दिन है नौसेना के लिए, कितना ऐतिहासिक दिन है हमारे देश के लिए। और अब समय आ गया है उस आवाज को सुनने का जिसने हमारे देश को एक नई दिशा दी है। समय आ गया है उस आवाज को सुनने का जिसने हमारे पूरे देश में, समस्त भारतवासियों के दिल में आत्मविश्वास, प्रेरणा और संकल्प की भावना जागृत कर हमारे पूरे देश को एक लक्ष्य दिया, आत्मनिर्भर भारत। देवियों, सज्जनों और प्यारे बच्चों, जोरदार, दमदार, जानदार तालियों के साथ स्वागत कीजिए भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी।
इस ऐतिहासिक कार्यक्रम में उपस्थित केरला के राज्यपाल श्रीमान आरिफ मोहम्मद खान, केरल के मुख्यमंत्री श्रीमान पिनाराई विजयन जी, देश के रक्षा मंत्री श्रीमान राजनाथ सिंह जी, केंद्रीय मंत्रिमंडल के मेरे अन्य सहयोगीगण, Chief of Naval Staff Admiral R Harikumar ji, MD Cochin Shipyard, सभी विशिष्ट एवं गणमान्य अतिथिगण और इस कार्यक्रम में जुड़े मेरे प्यारे देशवासियों, आज यहां केरला के समुद्री तट पर भारत का हर भारतवासी एक नए भविष्य के सूर्योदय का साक्षी बन रहा है। INS Vikrant पर हो रहा ये आयोजन विश्व क्षितिज पर भारत के बुलंद होते हौसलों की हुंकार है। आजादी के आंदोलन में हमारे स्वतंत्रता सेनानियों ने जिस सक्षम, समर्थ और शक्तिशाली भारत का सपना देखा था, उसी एक सशक्त तस्वीर आज हम यहां देख रहे हैं। विक्रांत विशाल है, विराट है, विहंगम है। विक्रांत विशिष्ट है, विक्रांत विशेष भी है। विक्रांत केवल एक युद्धपोत नहीं है, ये 21वीं सदी के भारत के परिश्रम, प्रतिभा, प्रभाव और प्रतिबद्धता का प्रमाण है। यदि लक्ष्य दुरंत है, यात्राएं दिगंत है, समंदर और चुनौतियां अनंत है, तो भारत का उत्तर है विक्रांत।
आजादी के अमृत महोत्सव का अतुलनीय अमृत है विक्रांत। आत्मनिर्भर होते भारत का अद्वितीय प्रतिबिंब है विक्रांत। ये हर भारतीय के लिए गर्व और गौरव का अनमोल अवसर है। ये हर भारतीय का मान स्वाभिमान बढ़ाने वाला अवसर है। मैं इसके लिए हर एक देशवासी को बधाई देता हूं। साथियों, लक्ष्य कठिन से कठिन क्यों न हो, चुनौतियां बड़ी से बड़ी क्यों न हो, भारत जब ठान लेता है तो कोई भी लक्ष्य असंभव नहीं होता है। आज भारत विश्व के उन देशों में शामिल हो गया है जो स्वदेशी तकनीक से इतने विशाल एयरक्राफ्ट कैरियर का निर्माण करता है। आज INS Vikrant ने देश को एक नए विश्वास से भर दिया है, देश में एक नया भरोसा पैदा कर दिया है। आज विक्रांत को देखकर समंदर की ये लहरें, समंदर की ये लहरें आह्वान कर रही है, अमर्त्य वीर पुत्र हो, अमर्त्य वीर पुत्र हो, दृढ़ प्रतिज्ञ सोच लो, प्रशस्त पुण्य पंथ है, प्रशस्त पुण्य पंथ है, बढ़े चलो, बढ़े चलो, बढ़े चलो। साथियों, इस ऐतिहासिक अवसर पर मैं भारतीय नौसेना का, कोचिन शिपयार्ड के सभी इंजीनियर्स, वैज्ञानिकों और मेरे श्रमिक भाई बहनों का अभिनंदन करता हूं, जिन्होंने इस सपने को साकार किया है।
केरला की पुण्य भूमि पर देश को ये उपलब्धि एक ऐसे समय पर मिली है जब ओणम का पवित्र पर्व भी चल रहा है। मैं सभी देशवासियों को इस अवसर पर ओणम की हार्दिक शुभकामनाएं भी देता हूं। साथियों, INS Vikrant के हर भाग की अपनी एक खूबी है, एक ताकत है, अपनी एक विकास यात्रा भी है। ये स्वदेशी सामर्थ्य, स्वदेशी संसाधन और स्वदेशी कौशल का प्रतीक है। इसके एयरबेस में जो स्टील लगी है वो स्टील भी स्वदेशी है। ये स्टील डीआरडीओ के वैज्ञानिकों ने विकसित किया, भारत की कंपनियों ने प्रोड्यूस किया। एक युद्धपोत से भी ज्यादा एक तैरता हुआ एयरफील्ड है, एक तैरता हुआ शहर है। इसमें जितनी बिजली पैदा होती है उससे 5000 घरों को रोशन किया जा सकता है। इसका फ्लाइट डेक भी 2 फुटबॉल ग्राउंड के बराबर है। विक्रांत में जितने केबल्स और वायर्स इस्तेमाल हुए हैं वो कोची से शुरू हो तो काशी तक पहुंच सकते हैं। ये जटिलता हमारे इंजीनियर्स की जीवटता का उदाहरण है। मेगा इंजीनियरिंग से लेकर नैनो सर्किट तक पहले जो भारत के लिए अकल्पनीय था वो हकीकत में बदल रहा है। साथियों, इस बार स्वतंत्रता दिवस पर मैंने लाल किले से पंच प्राण का आह्वान किया और हमारे हरि जी ने भी इसका उल्लेख किया। इन पंच प्राणों में पहला प्राण है विकसित भारत का बड़ा संकल्प।
दूसरा प्राण है गुलामी की मानसिकता का संपूर्ण त्याग। तीसरा प्राण है अपनी विरासत पर गर्व। चौथा और पांचवा प्राण है देश की एकता, एकजुटता और नागरिक कर्तव्य। INS Vikrant के निर्माण और इसकी यात्रा में हम इन सभी पंच प्राणों की ऊर्जा को देख सकते हैं। INS Vikrant इस ऊर्जा का जीवन संयंत्र है। अभी तक इस तरह के एयरक्राफ्ट कैरियर केवल विकसित देश ही बनाते थे। आज भारत ने इस लीग में शामिल होकर विकसित राष्ट्र की दिशा में एक और कदम बढ़ा दिया है। साथियों, जल परिवहन के क्षेत्र में भारत का बहुत गौरवमयी इतिहास रहा है। हमारी समृद्ध विरासत रही है। हमारे यहां नौकाओं और जहाजों से जुड़े श्लोकों में बताया गया है, दीर्घिका तरणी ही लोला, गत्वरा गामिनी तरी ही, जंगाला प्लाविनी चैव धारिणी वेगिनी तथा। ये हमारे शास्त्रों में इतना वर्णन है। दीर्घिका, तरुणी लोला, गत्वरा, गामिनी, जंगाला, प्लाविनी, धारिणी, वेगिनी। हमारे यहां जहाजों और नौकाओं के अलग अलग आकार और प्रकार होते थे। हमारे वेदों में भी नौकाओं, जहाजों और समुद्र से जुड़े कितने ही मंत्र आते हैं। वैदिक काल से लेकर गुप्त काल और मौर्य काल तक भारत के समुद्री सामर्थ्य का डंका पूरे विश्व में बजता था। छत्रपति वीर शिवाजी महाराज ने इस समुद्री सामर्थ्य के दम पर ऐसी नौसेना का निर्माण किया जो दुश्मनों की नींद उड़ाकर रखती थी।
जब अंग्रेज भारत आए तो वो भारतीय जहाजों और उनके जरिए होने वाले व्यापार की ताकत से घबराए रहते थे। इसलिए उन्होंने भारत की समुद्री सामर्थ्य की कमर तोड़ने का फैसला लिया। इतिहास गवाह है कि कैसे उस समय ब्रिटिश संसद में कानून बनाकर भारतीय जहाजों और व्यापारियों पर कड़े प्रतिबंध लगाए दिए गए थे। भारत के पास प्रतिभा थी, अनुभव था, लेकिन हमारे लोग इस कुटिलता के लिए मानसिक रूप से तैयार नहीं थे। हम कमजोर पड़े और उसके बाद गुलामी के कालखंड में अपनी ताकत को धीरे धीरे भुला बैठे। अब आजादी के अमृत काल में भारत अपनी उस खोई हुई शक्ति को वापस ला रहा है, उस ऊर्जा को फिर से जगा रहा है। साथियों, आज 2 सितंबर 2022 की ऐतिहासिक तारीख को इतिहास बदलने वाला एक और काम हुआ है। आज भारत ने गुलामी के एक निशान, गुलामी के एक बोझ को अपने सीने से उतार दिया है। आज से भारतीय नौसेना को एक नया ध्वज मिला है। अब तक भारतीय नौसेना के ध्वज पर गुलामी की पहचान बनी हुई थी, लेकिन अब आज से छत्रपति शिवाजी महाराज से प्रेरित नौसेना का नया ध्वज समंदर और आसमान में लहराएगा। कभी रामधारी सिंह दिनकर जी ने अपनी कविता में लिखा था, नवीन सूर्य की नई प्रभा, नवीन सूर्य की नवीन प्रभा, नमो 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 स्वतंत्र भारत की ध्वजा, नमो नमो नमो। आज इसी ध्वज वंदना के साथ मैं ये नया ध्वज नौसेना के जनक छत्रपति वीर शिवाजी महाराज को समर्पित करता हूं।
मुझे विश्वास है भारतीयता की भावना से ओतप्रोत ये नया ध्वज भारतीय नौसेना के आत्मबल और आत्मसम्मान को नई ऊर्जा देगा। साथियों, हमारी सेनाओं में किस तरह बदलाव आ रहा है उसका एक और अहम पक्ष मैं सभी देशवासियों के सामने रखना चाहता हूं। विक्रांत जब हमारे समुद्री क्षेत्र की सुरक्षा के लिए उतरेगा तो उस पर नौसेना की अनेक महिला सैनिक भी तैनात रहेगी। समंदर की अथाह शक्ति के साथ असीम महिला शक्ति ये नए भारत की बुलंद पहचान बन रही है। मुझे बताया गया है कि अभी नेवी में करीब 600 महिला ऑफिसर्स हैं, लेकिन अब इंडियन नेवी ने अपनी सभी शाखाओं को महिलाओं के लिए खोलने का फैसला किया है। जो पाबंदियां थी वो अब हट रही है। जैसे समर्थ लहरों के लिए कोई दायरे नहीं होते, वैसे ही भारत की बेटियों के लिए भी अब कोई दायरे या बंधन नहीं है। अभी एक दो साल पहले विमेन ऑफिसर्स ने तारिणी बोट से पूरी पृथ्वी की परिक्रमा की थी। आने वाले समय में ऐसे पराक्रम के लिए कितनी ही बेटियां आगे आएगी, दुनिया को अपनी शक्ति से परिचित करवाएगी। नेवी की तरह ही तीनों सशस्त्र सेनाओं में युद्धक भूमिकाओं में महिलाओं को शामिल किया जा रहा है। उनके लिए नई जिम्मेदारियों के रास्ते खोले जा रहे हैं। साथियों, आत्मनिर्भरता और आजादी को एक दूसरे का पूरक कहा जाता है। जो देश जितना किसी दूसरे देश पर निर्भर है, उतना ही उसके लिए संकट है।
जो देश जितना आत्मनिर्भर है वो उतना ही सशक्त है। कोरोना के संकट काल में हम सभी ने आत्मनिर्भर होने की इस ताकत को देखा है, समझा है, अनुभव किया है। इसलिए आज भारत आत्मनिर्भर होने के लिए पूरी शक्ति से काम कर रहा है। आज अगर अथाह समंदर में भारत की ताकत का उद्घोष करने के लिए INS Vikrant तैयार है, तो अनंत आकाश में यही गर्जना हमारे तेजस कर रहे हैं। इस बार 15 अगस्त को पूरे देश ने लाल किले से स्वदेशी तोप की हुंकार भी सुनी है। आजादी के 75 साल बाद सेनाओं में रिफॉर्म करके भारत अपनी सेनाओं को निरंतर आधुनिक बना रहा है, आत्मनिर्भर बना रहा है। हमारी सेनाओं ने ऐसे उपकरणों की एक लंबी लिस्ट भी बनाई है जिनकी खरीद अब स्वदेशी कंपनियों से ही की जाएगी। डिफेंस सेक्टर में रिसर्च और डेवलपमेंट के लिए 25% बजट भी देश की यूनिवर्सिटीज और देश की कंपनियों को ही उपलब्ध कराने का निर्णय लिया गया है। तमिलनाडु और उत्तर प्रदेश में दो बड़े डिफेंस कॉरिडोर भी विकसित हो रहे हैं। डिफेंस सेक्टर में आत्मनिर्भरता के लिए उठाए जा रहे इन कदमों से देश में रोजगार के अनेकों नए अवसर पैदा हो रहे हैं। साथियों, एक बार लाल किले से मैंने नागरिक कर्तव्य इसकी भी बात कही है। इस बार मैंने उसको दोहराया भी है। बूंद बूंद जल से जैसे विराट समंदर बन जाता है, वैसे ही भारत का एक एक नागरिक वोकल फॉर लोकल, अगर वोकल फॉर लोकल के मंत्र को जीना प्रारंभ कर देगा तो देश को आत्मनिर्भर बनने में अधिक समय नहीं लगेगा। जब सभी देशवासी लोकल के लिए वोकल होंगे तो उसकी गूंज सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में सुनाई देगी। और देखते ही देखते दुनिया के जो भी मैन्युफैक्चरर होंगे उनको भी मजबूरन भारत में आकर के मैन्युफैक्चरिंग के रास्ते पर चलना पड़ेगा। ये ताकत एक एक नागरिक के अपने आप में तजुर्बे में है। साथियों, आज जिस तेजी से वैश्विक परिवेश बदल रहा है, वैश्विक परिदृश्य बदल रहा है, उसने विश्व को मल्टीपोलर बना दिया है। इसलिए आने वाले समय में भविष्य की गतिविधियां और सक्रियता का केंद्र कहां होगा, ये भविष्य दृष्टि बहुत जरूरी हो जाती है। उदाहरण के तौर पर पिछले समय में इंडो पैसिफिक रीजन और इंडियन ओशन में सुरक्षा चिंताओं को लंबे समय तक नजरअंदाज किया जाता रहा, लेकिन आज ये क्षेत्र हमारे लिए देश की बड़ी रक्षा प्राथमिकता है। इसलिए हम नौसेना के लिए बजट बढ़ाने से लेकर उसकी क्षमता बढ़ाने तक हर दिशा में काम कर रहे हैं। आज चाहे ऑफशोर पेट्रोल वेसल्स हो, सबमरीन्स हो या एयरक्राफ्ट कैरियर्स हो, आज भारत की नौसेना की ताकत अभूतपूर्व गति से बढ़ रही है। इससे आने वाले समय में हमारी नेवी और मजबूत होगी, ज्यादा सुरक्षित सी लेन्स, बेहतर मॉनिटरिंग और बेहतर प्रोटेक्शन से हमारा एक्सपोर्ट, मैरीटाइम ट्रेड और मैरीटाइम प्रोडक्शन भी बढ़ेगा।
इससे केवल भारत ही नहीं बल्कि दुनिया के दूसरे देशों और विशेषकर हमारे पड़ोसी मित्र राष्ट्रों के लिए व्यापार और समृद्धि के नए रास्ते खुलेंगे। साथियों, हमारे यहां शास्त्रों में कहा जाता है और बहुत महत्वपूर्ण बात कही जाती है, और जिस बात को हमारे लोगों ने संस्कार के रूप में जिया है, हमारे यहां शास्त्रों में कहा गया है, विद्या विवादाय धनम मदाय शक्ति ही परेशान परपीड़नाय खलस्य साधो विपरीतम एतत् ज्ञानाय दानाय च रक्षणाय। अर्थात दुष्ट की विद्या विवाद करने के लिए, धन घमंड करने के लिए और शक्ति दुष्करों को प्रताड़ित करने के लिए होती है। लेकिन सज्जन के लिए ये ज्ञान, दान और कमजोर की रक्षा का जरिया होता है। यही भारत का संस्कार है। इसलिए विश्व को सशक्त भारत की ज्यादा जरूरत है। मैंने एक बार पढ़ा था कि एक बार जब डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम से किसी ने पूछा कि आपका व्यक्तित्व तो बड़ा शांतिप्रिय है, आप तो बड़े शांत व्यक्ति लगते हैं, तो आपको हथियारों की क्या जरूरत लगती है? कलाम साहब ने कहा था, शक्ति और शांति एक दूसरे के लिए जरूरी है। और इसलिए आज भारत बल और बदलाव दोनों को एक साथ लेकर चल रहा है। मुझे विश्वास है सशक्त भारत शांत और सुरक्षित विश्व का मार्ग प्रशस्त करेगा। इसी भाव के साथ हमारे बहादुर जवानों को, वीर सेनानियों को आदरपूर्वक उनका गर्व करते हुए आज के इस महत्वपूर्ण अवसर को उनकी वीरता को समर्पित करते हुए आप सबका मैं हृदय से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। जय हिंद।
देवियों और सज्जनों, भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की भव्य उपस्थिति में एक बुलंद आवाज में मेरे साथ तीन जय पुकारेंगे। INS Vikrant की, भारतीय नौसेना की, भारत माता की। Pay attention all positions. 5 minutes to Nishan.
Speech ahead of the ritual breaking of the commissioning pennant, which will happen just moments from now, right after the ceremonial hoisting of the Indian Navy's proud new pennant on board INS Vikramaditya.
Ladies and gentlemen, as you can see, the Honorable Prime Minister, along with the dignitaries, is now proceeding to the flight deck of INS Vikrant for the Nishan ceremony, where the new naval ensign will be hoisted on INS Vikrant.
This is the Prime Minister walking up the gangplank up onto INS Vikrant. He's on deck now.
A ceremonial guard is positioned there, and we shall shortly move to the commentator's desk on board the Vikrant. I would also like to remind our distinguished guest here that once the guard commander orders national salute, the national anthem would be played. Ladies and gentlemen, when the national anthem is played, all of you are requested to rise at your positions.
Very, very emotional moment you're about to witness, viewer, of what happens on board INS Vikrant. Not only is it the first time that the ensign goes up.
Our guests here this morning would be delighted to know that the live broadcast of this ceremony is being broadcast on Doordarshan, our national television. And not only is the broadcast going all over India, but also all across the world over satellite television and the internet. Big thanks to the crew from Doordarshan.
On shot है तुम्हारा।
As we mentioned earlier in the afternoon, in the morning, after the national anthem, we will be having a fly past. In fact, two of them. Due to prevailing weather conditions, we are all seated here, so we may not be able to have a close look at the flight past, but I'm quite certain that we are going to feel and hear the fly past.
तो ये तस्वीरें आप देख रहे हैं इस वक्त देश के पहले स्वदेशी विमान वाहक पोत INS Vikrant पर, जिसे कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड ने बनाया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे इस पूरी कमीशन सेरेमनी में और अब यहां पर निशान समारोह देखने को मिलेगा और प्रधानमंत्री इस वक्त फ्लाइंग डेक के ऊपर तमाम वरिष्ठ लोगों के साथ में, और ये भव्यता विशालता दर्शाता है किस प्रकार से देश ने आज रक्षा के क्षेत्र में एक बहुत बड़ा दिन हासिल किया है।
Sound control, all set.
Flight deck of INS Vikrant commissioning will be marked by hoisting the tricolour on the flag staff at the ski jump and the simultaneous hosting of the naval ensign on the ensign staff at the aft or the rear of the ship. Vikrant Vishesh hai, Vikrant Vishisht hai. Vikrant is special, Vikrant is superior. In the words of Honorable Prime Minister, INS Vikrant symbolizes Atmanirbhar Bharat.
और ये तस्वीरें अब निशान समारोह की तैयारियां, कलर सेरेमनी जिसको कहा जाता है, और अपने आप में ये बेहद महत्वपूर्ण क्योंकि हर नौसैनिक युद्धपोत पर दो ध्वज होते हैं और अग्रिम भाग में राष्ट्र ध्वज एवं पिछले भाग में नौसेना का निशान होता है। वो नौसेना का निशान जो आज नए रूप में, नए स्वरूप में, भारतीय रूप में आज नौसेना को मिला है।
The color guard will be giving salute to the Prime Minister. The color guard giving salute to the flag, the naval band playing the national anthem in some time during the hosting of the tricolour and the ensign.
पूरे सम्मान के साथ हमने देखा किस प्रकार से राष्ट्रगान के साथ में यहां पर निशान सेरेमनी हुई और जो नेवी का ध्वज है वो लहराता नजर आ रहा है इस वक्त INS Vikrant पर। और ये नया ध्वज है जिसमें आज नया निशान देखने को मिल रहा है और औपनिवेशिक काल जिसमें गुलामी की मानसिकता
You may take your seat, ladies and gentlemen.
देवी और सज्जनों, अब मुख्य अतिथि सभी गणमान्यों के साथ फलक के अनावरण के लिए जहाज के सुपरस्ट्रक्चर की ओर प्रस्थान कर रहे हैं।
झलकती थी उससे आगे बढ़ते हुए आज भारतीयता का एक नया उत्कर्ष और देखने को मिला। और ये फ्लाई पास्ट की शुरुआत होती हुई दिखाई पड़ रही है। यहाँ पे हम साफ तौर पे देख सकते हैं कि तमाम जो विमान हैं जो इस वक्त आपको दिखाई पड़ रहे हैं।
Spectacular display of naval's air prowess.
Three Chetaks maneuvering, followed by advanced light helicopter, three advanced light helicopter led by Commander B.
ऊपर आकाश में देखिए, राष्ट्रीय ध्वज एवं नेवल एनसाइन का गर्व से वहन करते हुए 3 Chetak helicopter का पहला हवाई दस्ता, जिसका नेतृत्व कर रहे हैं commander Ishan Mahapatra.
Madhukiran and Chetak led by Commander Ishan Mahapatra.
बिल्कुल ये तस्वीरें अपने आप में दिखाती हैं किस प्रकार से ये फ्लाई पास्ट, जहां पर 3 चेतक हवाई जहाज, इसके अलावा 3 एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर, साथ ही साथ यहां पर सीइंग 42 ब्रेवो हेलीकॉप्टर और इन तमाम की गड़गड़ाहट साफ तौर पर प्रधानमंत्री इसको निहारते हुए और ये भारत की इस भव्यता को दिखलाते हैं।
आसमान में अपनी नजरें गड़ाए रखिएगा, क्योंकि अब आ रहे हैं कमांडर बी मधुकिरण की अगुवाई में भारत में ही निर्मित एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर।
नौसेना का निशान ध्वज इनके साथ में, राष्ट्रध्वज इनके साथ में, ये गड़गड़ाहट बताती है कि भारत की रक्षा क्षमताएं किस हद तक बढ़ गई हैं और आत्मनिर्भर भारत ये आज दुनिया को बताने में सक्षम है कि हम कैसे दुनिया में आगे अग्रणी भूमिका निभाने को तत्पर हैं।
Prime Minister waving at the rotary wings as three Chetaks and three advanced light helicopters, as well as Bravo 42B, led by Commander Harpreet Singh Baweja, displaying Naval's air prowess. Sea King 42B or Sea King 42 Bravo.
इनके ठीक पीछे है पनडुब्बी प्रतिरोधी Sea King 42 Bravo helicopter, commander Harpreet Singh Baweja की अगुवाई में।
Sea King 42 Bravo helicopter commander Harpreet Singh Baweja के नेतृत्व में ये तमाम फ्लाई पास नजर आ रहा है और हमने देखा किस प्रकार से 3 चेतक, इसके अलावा 3 एडवांस हाई हेलीकॉप्टर, साथ ही साथ सी किंग 42 ब्रेवो हेलीकॉप्टर ये नजर आ रहे हैं और प्रधानमंत्री एक तरीके से हाथ हिलाकर अभिवादन करते हुए गड़गड़ाहट बताती है हमारी बढ़ती हुई रक्षा क्षमताओं की, आत्मनिर्भर होते रक्षा के क्षेत्र में भारत की, और आज का दिन बेहद ऐतिहासिक।
Absolutely. And INS Vikrant now would be capable of operating an air wing consisting of at least 30 aircraft, which will be comprising of MiG-29K fighter jets, amongst others. And remember why this is special. Indigenously manufactured advanced light helicopters that you just saw a while back on your screens, and also some light combat aircraft from Indian Navy will be positioned.
अब माननीय प्रधानमंत्री जहाज के फलक का अनावरण करेंगे।
और बिल्कुल अपने आप में बेहद खास, क्योंकि विक्रांत, INS Vikrant बहुत खास है और अब एक तरीके से देखा जाए आज ये भारत के लिए रक्षा के क्षेत्र में बेहद महत्वपूर्ण। और इस विक्रांत, INS Vikrant की बात की जाए तो अब ये नौसेना को समर्पित होने जा रहा है और ये unveiling of plaque Vikrant, Indian naval ship Vikrant INS को एक तरीके से नौसेना को समर्पित किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने।
जोरदार तालियों के साथ आइए स्वागत करते हैं भारतीय नौसेना में INS Vikrant का।
रक्षा मंत्री हमको यहां नजर आ रहे हैं।
Ship's plaque being unveiled by Honorable Prime Minister in the presence of Honorable Raksha Mantri Shri Rajnath Singh. This is going to be soon followed by the presentation of memento.
अब नौसेना प्रमुख एवं Cochin shipyard limited के अध्यक्ष एवं प्रबंधक निदेशक द्वारा माननीय प्रधानमंत्री जी को स्मृति चिन्ह प्रस्तुत किया जाएगा।
In a while. We also saw a while back Prime Minister, yes, presentation of memento by Chief of Naval Staff to Honorable Prime Minister of India.
नौसेना प्रमुख एडमिरल आर हरि कुमार अब माननीय प्रधानमंत्री जी को INS Vikrant का एक प्रतिरूप प्रस्तुत करेंगे। माननीय प्रधानमंत्री अब कमान अधिकारी कैप्टन विद्याधर हरके को रजत ताले का हस्तांतरित करेंगे। अब मुख्य अतिथि सभी गणमान्यों के साथ छाया चित्रण के लिए स्की जंप की तरफ बढ़ रहे हैं। आकाश को अपनी गूंज से अलंकृत कर रहे अब आ रहे हैं हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड द्वारा निर्मित डॉर्नियर विमान, जिनका नेतृत्व कर रहे हैं कैप्टन अर्जुन मेनन। अब आ रहा है सैन्य सर्वेक्षण में सबसे कुशल अत्याधुनिक पनडुब्बी प्रतिरोधी उपकरणों से lace P-8I विमान, जिसके चालक हैं commander Kuldeep Mehta.
Flying past of a major 6 wing aircrafts, 3 Dorniers from Hindustan Aeronautics Limited, led by Captain Arjun Menon. P-81, P-8I, 1 P-8I on your screens, maneuvering, followed by 3 Hawks, led by Commander Shailesh Singh Rana.
और अब बारी है प्रशिक्षण के लिए उपयोग में लाए जाने वाले हॉक लड़ाकू विमानों की। इस दस्ते का नेतृत्व कर रहे हैं कमांडर शैलेश सिंह राणा। और अंत में ध्वनि की दुगनी गति से उड़ने में सक्षम आसमान को चीरते आ रहा है मिग-29 के लड़ाकू विमानों का यह दस्ता, जिसका नेतृत्व कर रहे हैं कैप्टन SS Sambyal.
We can now officially call it INS Vikrant. It is now a part officially of the Indian Navy. These beautiful images coming just moments after the ceremonial commissioning of the warship. So Akshita, the ship is now basically ready for the Indian Navy. And now it gets to sail out and be fully under control of the Indian Navy. That's what the Prime Minister has just done.
And there the Prime Minister, the Kerala Chief Minister, all on board the INS Vikrant for the very first time, with it officially being commissioned. We're lucky that the skies have cleared up there in Kochi. It's been extremely rainy for the last few days, but we're getting to see, as a result of that, this wonderful flypast that's underway currently. Now, post this flypast, Prime Minister Narendra Modi will be departing from that venue with the official ceremony also completed now. He also unveiled the plaque that you saw earlier. You have Prime Minister there earlier at the flypast, waving at the aircraft as they flew by, jetted by very, very soon. But this is just a glimpse, Shiv, into the spectacular capabilities of the INS Vikrant as an aircraft carrier and how truly it's a game changer for our forces, for the Navy.
Truly is a game changer. It's India's first indigenous aircraft carrier, and these pictures are not going to be forgotten anytime soon. The ceremonial commissioning of a 45,000-ton indigenous warship With its pennant being unveiled on a same day that the Indian Navy's new ensign has also been unveiled, is a day of double pride really for the Indian Navy. It doesn't really happen very often that a military arm gets to commission its biggest ever indigenous platform, as well as get its new identity. It's truly going to be an overwhelming day for Indian Navy personnel, Indian Navy veterans, many of whom are in Kochi today. They've been there by special invitation to witness this extremely auspicious day firsthand, and the echoes of today will be going quite far and wide. Abhishek Bhalla, our National Bureau head, is with us live. He's the first journalist to be on INS Vikrant, and he's there now for the commissioning ceremony, which has just ended. Abhishek, she's ready for the Indian Navy. She's now part of the Indian Navy. Nice, quick ceremony with the Prime Minister there.
That's right, Shiv. And now the big challenge starts for the crew of INS Vikrant. We can call it INS Vikrant now after the official induction has taken place. And from here onwards, you know, is the next journey of INS Vikrant to be completely combat ready. And very soon, INS Vikrant will be setting sail, and that's when the aircraft trials will start. And that's the real challenge and the real reason for which Vikrant has been readied. It might take another 3-4 months for those trials to begin. And by May next year, I've been told, is when Vikrant will be completely battle ready. What that means is that all air operations will begin by then. It will be fully equipped with all weaponry. The Barak missiles that are supposed to be there will be on board by then. And from here onwards, we'll see that very soon India will have two aircraft carriers functioning together. And that's why this is a game changer, Shiv and Akshita. There was a very brief period between 2013 and 2017 when Indian Navy had two aircraft carriers. But now we can say that maybe for the next 25-30 years, definitely the Indian Navy will have two aircraft carriers. Vikramaditya is already on the western coast as of now, and Vikrant will be expected to sail in the Bay of Bengal in the eastern coast. So both coastlines of India will have at least one aircraft carrier, and even if one goes into maintenance, the other will be functional. So that's a big change from the past as far as Indian Navy's operations are concerned.
Abhishek, I was just going to ask you that as well. Where is INS Vikrant headed next? What's the next journey? Which sea will she cover?
Well, for the time being, it will start with air trials. It might take another couple of months, maybe 3-4 months, in fact. And once those air operations start, those air trials start, after that, a few more months for Vikrant to be completely ready for carrying out any kind of operations, be it offensive operations or reconnaissance that's required from on board. And that's the reason why Vikrant has two runways. One runway is meant for quick operations, mainly recce operations or training sorties without a payload. That's when the shorter runway will be used. And there is a longer runway for equipping MiG-29Ks that can take off within 2 or 3 seconds of one taking off, the other can take off with a heavy payload to ensure an offensive operation can be launched.
Abhishek, it's going to take about a year for the aircraft complement to be fully operational. There will be aviation tests that happen, very soon, because the MiG-29K fighter aircraft, which are basically the teeth of INS Vikrant, haven't yet flown off the aircraft carrier. So over the next few months, those crucial aviation trials will also be happening, Abhishek.
That's right, Shiv, and that's the reason why it will take a few more months for the Vikrant to be battle ready, if we can say so. Even though it's completely functional, it will be sailing in the seas. But those trials can only take place when Vikrant is sailing with all its crew, because those operations are just like real-time operations. You know, once the ship is ready, that's when the Navy can test its air assets on board. As far as the helicopter operations are concerned, they can be carried out without much delay. But the MiG-29Ks really need to take off from that lovely ski jump that the INS Vikrant has, and ensuring that these operations are smooth. The runway is designed in a way that it just takes 2 or 3 seconds for an aircraft to take off after one aircraft has landed. So all of that will be tried and tested. And as we've been discussing, two aircraft carriers working simultaneously means a whole lot will change for Indian Navy's capabilities. Vikrant has 4 gas turbines, which means it's more powerful than other aircraft carriers, can go on sailing for 70 days without needing to refuel. So these are some of the aspects that make the Vikrant a very potent and efficient war machine.
It's also, a day of Great anticipation for the Indian Navy, because like Abhishek, you just pointed out, the ceremonies are done. Now the real work begins. Because let's be very honest, the Indian Navy has a lot of experience operating aircraft carriers. It has done so since the 1950s when the original INS Vikrant first came. But a new ship is always a challenge. We always have to break it in, get used to its own uniqueness, and get it going as a war machine. But today is also a day of great symbolism, viewer, because remember, the old Indian Navy ensign, or its nishan, its identity, its flag, has been changed once again. The Navy had wanted this. The Indian government has executed the removal of the St. George's Cross. It happened once before in 2001 under Prime Minister Vajpayee. The St. George's Cross, which is of course a relic of the British era, has been removed, and a naval crest in gold, which is the Ashoka emblem and the anchor on a shield enclosed in a navy blue octagon, echoing Chhatrapati Shivaji Maharaj's royal seal, is the new ensign of the Indian Navy. So Akshita, this is the new flag that goes up now on every single Indian Navy warship.
And there's a lot of discussion, a lot of curiosity, Shiv, about this new design, about this new ensign. The St. George Cross is out. You see now that octagonal shape in deep blue. And as we, in fact, get to all the latest updates, but let's focus on that ensign for a brief moment. And Shiv, if you could explain to us why we're seeing this kind of an octagonal shape. You said it's representative of Shivaji Maharaj. So why is this a tribute to him?
Yes. Well, Shivaji Maharaj is considered in many ways the father of India's maritime tradition. Remember that India's maritime tradition goes back millennia, Akshita, to the Chola dynasty, which sent their ships to Southeast Asia. The Marathas sent their ships all across the Arabian Sea as well. So the naval traditions, as it were, for trade as well as for combat purposes, is a well-established legacy of Indian history from both the Cholas and the Marathas. But I want to ask Abhishek, in fact, on that. Abhishek, what's the buzz on the ground with the new ensign? There was a lot of suspense, anticipation over the replacement of this very sacred symbol of the Indian Navy. What's the buzz? What's the mood in the Indian Navy over this? They must be very proud.
Yeah, it's an exciting moment, Shiv. And the fact that the new Nishan or the new flag has been unveiled for the first time at INS Vikrant, that itself Tells you the importance of both these things happening together. The Navy and the government chose INS Vikrant to be the platform on which this new flag will be unveiled for the first time. And in fact, when that flag was hoisted, it went up and the national anthem was sung. It was a great moment, not just for people in uniform, but so many others, including us in this, sitting and standing here in this pavilion, looking at those big screens where the entire ceremony was could be viewed. So it was a moment to be cherished. And I mean, what can I say? Really, really fortunate to be present here and literally watching this kind of fanfare during the ceremony. So yeah, it's a great moment for everybody who follows Indian military, who's been part of the Indian Navy, and so many of us who are present here.
Clearly a moment of great pride when we saw that flag going up for the very first time on board the INS Vikrant. This now becomes the official symbol, the identity for the Navy. And let's play out for you an excerpt of what Prime Minister Modi had to say about this ensign.
आज 2 सितंबर 2022 की ऐतिहासिक तारीख को इतिहास बदलने वाला एक और काम हुआ है। आज भारत ने गुलामी के एक निशान, गुलामी के एक बोझ को अपने सीने से उतार दिया है। आज से भारतीय नौसेना को एक नया ध्वज मिला है। अब तक भारतीय नौसेना के ध्वज पर गुलामी की पहचान बनी हुई थी, लेकिन अब आज से छत्रपति शिवाजी महाराज से प्रेरित नौसेना का नया ध्वज समंदर और आसमान में लहराएगा। अभी तक इस तरह के एयरक्राफ्ट कैरियर केवल विकसित देश ही बनाते थे। आज भारत ने इस लीग में शामिल होकर विकसित राष्ट्र की दिशा में एक और कदम बढ़ा दिया है। साथियों, जल परिवहन के क्षेत्र में भारत का बहुत गौरवमयी इतिहास रहा है। हमारी समृद्ध विरासत रही है। हमारे यहां नौकाओं और जहाजों से जुड़े श्लोकों में बताया गया है, दीर्घिका तरणी ही लोला, गत्वरा गामिनी तरी ही, जंगाला प्लाविनी चैव धारिणी वेगिनी तथा। ये हमारे शास्त्रों में इतना वर्णन है। दीर्घिका, तरुणी लोला, गत्वरा, गामिनी, जंगाला, प्लाविनी, धारिणी, वेगिनी। हमारे यहां जहाजों और नौकाओं के अलग अलग आकार और प्रकार होते थे। हमारे वेदों में भी नौकाओं, जहाजों और समुद्र से जुड़े कितने ही मंत्र आते हैं। वैदिक काल से लेकर गुप्त काल और मौर्य काल तक भारत के समुद्री सामर्थ्य का डंका पूरे विश्व में बजता था। इन पंच प्राणों में पहला प्राण है विकसित भारत का बड़ा संकल्प। दूसरा प्राण है गुलामी की मानसिकता का संपूर्ण त्याग। तीसरा प्राण है अपनी विरासत पर गर्व। चौथा और पांचवा प्राण है देश की एकता, एकजुटता और नागरिक कर्तव्य। INS Vikrant के निर्माण और इसकी यात्रा में हम इन सभी पंच प्राणों की ऊर्जा को देख सकते हैं। INS Vikrant इस ऊर्जा का जीवन संयंत्र है। साथियों, INS Vikrant के हर भाग की अपनी एक खूबी है, एक ताकत है, अपनी एक विकास यात्रा भी है। ये स्वदेशी सामर्थ्य, स्वदेशी संसाधन और स्वदेशी कौशल का प्रतीक है। इसके एयरबेस में जो स्टील लगी है वो स्टील भी स्वदेशी है। ये स्टील डीआरडीओ के वैज्ञानिकों ने विकसित किया, भारत की कंपनियों ने प्रोड्यूस किया। एक युद्धपोत से भी ज्यादा एक तैरता हुआ एयरफील्ड है, एक तैरता हुआ शहर है। इसमें जितनी बिजली पैदा होती है उससे 5000 घरों को रोशन किया जा सकता है।
इसका फ्लाइट डेक भी 2 फुटबॉल ग्राउंड के बराबर है। विक्रांत में जितने केबल्स और वायर्स इस्तेमाल हुए हैं वो कोची से शुरू हो तो काशी तक पहुंच सकते हैं। ये जटिलता हमारे इंजीनियर्स की जीवटता का उदाहरण है। मेगा इंजीनियरिंग से लेकर नैनो सर्किट तक पहले जो भारत के लिए अकल्पनीय था वो हकीकत में बदल रहा है। इस ऐतिहासिक अवसर पर मैं भारतीय नौसेना का, कोचिन शिपयार्ड के सभी इंजीनियर्स, वैज्ञानिकों और मेरे श्रमिक भाई बहनों का अभिनंदन करता हूं जिन्होंने इस सपने को साकार किया है। आज भारत विश्व के उन देशों में शामिल हो गया है जो स्वदेशी तकनीक से इतने विशाल एयरक्राफ्ट कैरियर का निर्माण करता है। आज INS Vikrant ने देश को एक नए विश्वास से भर दिया है, देश में एक नया भरोसा पैदा कर दिया है। आज विक्रांत को देखकर समंदर की ये लहरें, समंदर की ये लहरें आह्वान कर रही है, अमर्त्य वीर पुत्र हो, अमर्त्य वीर पुत्र हो, दृढ़ प्रतिज्ञ सोच लो, प्रशस्त पुण्य पंथ है, प्रशस्त पुण्य पंथ है, बढ़े चलो, बढ़े चलो, बढ़े चलो। विक्रांत विशाल है, विराट है, विहंगम है। विक्रांत विशिष्ट है, विक्रांत विशेष भी है। विक्रांत केवल एक युद्धपोत नहीं है, ये 21वीं सदी के भारत के परिश्रम, प्रतिभा, प्रभाव और प्रतिबद्धता का प्रमाण है।
यदि लक्ष्य दुरंत है, यात्राएं दिगंत है, समंदर और चुनौतियां अनंत है, तो भारत का उत्तर है विक्रांत। आजादी के अमृत महोत्सव का अतुलनीय अमृत है विक्रांत। आत्मनिर्भर होते भारत का अद्वितीय प्रतिबिंब है विक्रांत। ये हर भारतीय के लिए गर्व और गौरव का अनमोल अवसर है। ये हर भारतीय का मान, स्वाभिमान बढ़ाने वाला अवसर है। मैं इसके लिए हर एक देशवासी को बधाई देता हूं।
So those were some of the highlights of what Prime Minister Modi said while going ahead and commissioning INS Vikrant. Imagine this. This particular warship, this aircraft carrier, end-to-end is two football fields combined. That's the length and how massive the INS Vikrant is. But Shiv, as someone who's covered the defense beat for so long, what's that one feature that truly stands out for you about the INS Vikrant?
The feature that stands out is that it's Indian. You know, I can't stress that enough because, Akshita, India has operated aircraft carriers for over half a century from the 1950s when the original Vikrant came. But the very fact that INS Vikrant has been manufactured in India, most people are not ever going to be able to appreciate what an incredibly daunting task this has been. The fact that 45,000 tons of technology, metal, and basically an airport on deck, is something that you know, like you earlier said, Akshita, an exclusive club of 6 nations have been able to achieve that kind of technology. This is not a ship. Remember, many people think, oh, it's just another ship that is just large and you get some aircraft landing on it, no big deal. It is completely different from any ship because it's got to be able to launch and recover aircraft. Helicopters are going to be able to land on it. They've got to park them in large numbers. They've got to move in a large carrier battle group. They've got to have all kinds of sensors for self-protection because aircraft carriers are basically big fat targets at sea. So, it's a very exciting time, but also a time of a certain degree of nervousness and anticipation because our brave Indian Navy personnel will be getting used to the ship. Like getting a new car, which is such a simplistic example. But for those first few days, you're getting used to the smells, the sights, the sounds of the car. Imagine 2 football fields, <laughs> like you said, Akshita, and 15 decks, all those hundreds of thousands of square meters of Space to actually explore. This is, I don't think any one sailor will ever be able to, in their entire career, see all of this ship. That's the amazing and scary part about a ship the size of INS Vikrant. We've got some breaking news coming in now.
There's unfortunately, at this moment of pride for the entire country, a bit of politics also that's erupted. We're going to briefly focus on that, the kind of reactions that have come in, even as the Prime Minister was commissioning INS Vikrant. The Congress has attacked the Modi government over this launch, and essentially they're serving a reminder. But Congress's Jairam Ramesh saying that INS Vikrant is a collective effort of all governments. So a credit war, Shiv, which has broken out now. The Congress essentially trying to serve a reminder to the BJP, to the Modi government, saying that, look, you have to recognize that this is the work of many governments put together, and that's how you're seeing this commissioning of INS Vikrant. He's saying governments since 1999 came together for this. Well, the Prime Minister acknowledges his question.
Yeah. I find this kind of war for credit is very familiar, Akshita, but it's also unsurprising because this kind of thing has always happened between governments. It's very unseemly, kind of distasteful on a symbolic, ceremonial, sacred day for the Indian Navy, for political parties to be bickering for credit in this sort of public manner on social media. Jairam Ramesh is the one who's done that. I personally believe that the people who should be, getting credit today are the workers, the welders, the designers, the people who've labored for nearly 2 decades to put this incredible ship together. But politics is never really far away, and especially when it comes to credit politics, because the Congress has always seen the BJP and the Modi government as one that takes credit for the good things that Congress governments in the past has also done. Mausami, familiar credit politics breaking out during the commissioning of INS Vikrant.
Absolutely, Shiv, and the way you were explaining and elaborating about the INS Vikrant, it is definitely a moment of pride for all Indians. But unfortunate, here there is a battle for one-upmanship as far as political contribution to the INS Vikrant is concerned, because Jairam Ramesh, who's always been very quick on Twitter to actually rebut allegations or launch a frontal attack here, in fact, reminding the Prime Minister that INS Vikrant played a crucial role in 1971 as well. And since 1999, it's the successive governments who have actually contributed to this day. And even as you did elaborate that it is our Navy personnel who need to be celebrated at this moment, and all those Days of hard labor and work by the men and women who are behind this. He seems to agree, but politics still prevailing over the entire inauguration.
You know, Shiv is right, Maushami, in saying that this kind of takes away from the contribution of so many of those workers who've been putting in so much of time and sweat for the last many, many years on this. So while we've reported on the credit war and the politics, let's shift our focus to, in fact, the credit where it's due, to the people, the workers of INS Vikrant, and hail what they have done, whichever government deserves credit or not. Let's cut across to more breaking news. This is on the other big momentous moment today that we saw when the Indian Navy got a new ensign, a new symbol, a new identity. And the Prime Minister has sent across a strong message during the launch of that ensign ship.
That's right. The Prime Minister says today India has taken off a trace of slavery, a burden of the British Raj colonial era on this historic date of September 2nd, 2022. Another history-changing act has happened. This is what the Prime Minister had said while unveiling the proud new ensign and identity, the flag of the Indian Navy, getting rid of the British era St. George's Cross, which used to adorn it up until now.
इन पंच प्राणों में पहला प्राण है विकसित भारत का बड़ा संकल्प। दूसरा प्राण है गुलामी की मानसिकता का संपूर्ण त्याग। तीसरा प्राण है अपनी विरासत पर गर्व। चौथा और पांचवा प्राण है देश की एकता, एकजुटता और नागरिक कर्तव्य। INS Vikrant के निर्माण और इसकी यात्रा में हम इन सभी पंच प्राणों की ऊर्जा को देख सकते हैं। INS Vikrant इस ऊर्जा का जीवन संयंत्र है।
Now remember that INS Vikrant is now part of the Indian Navy. We'll get you some pictures of the ship. Beautiful images have been coming out of Kochi over the last few days. And in a few days from now, INS Vikrant will sail out from Kochi. It will head out into the Arabian Sea for what is known as a workup. Let's put images of the ship on screen there. The beautiful ship will sail out with its 1,700 strong crew and begin a process where the Indian Navy begins to stretch the ship's legs gets used to all its systems, all its sensors, its electronics, its living quarters. And remember, Akshata, the Indian Navy has already gotten a taste of it because there has been an extensive year-long phase of sea trials when the Navy basically was giving it a test drive. This was an important test drive to make sure that everything was, ship-shape pretty literally, and that the ship was ready for commissioning. And that's what's brought it to this point now. But now it's, if I can call it that, it's simplistic to say the fun and games are over, the simulator is over, the test drive is over, now you're the owner, now you're in the driver's seat, and now you mean business.
The Navy has been asking for a second aircraft carrier for some time now, Shiv, to ensure that we have all of our seas covered. And this INS Vikrant essentially answers all of their demands, their prayers for a second aircraft carrier. It's a double bonus, of course, that it's completely made in India. Now that INS Vikrant is officially commissioned, the ship will essentially act as a deterrent amid China's growing presence in the Indian Ocean region, Shiv.
Absolutely. And this is a ship, while not particularly pointed at any one Indian adversary, will serve as a huge announcement of India's ability to project power across the Indian Ocean and beyond.
Kerala, Shri Arif Mohammad Khan, Honourable Chief Minister Kerala, Shri Pinarayi Vijayan, Minister of Ports, Shipping and Waterways, Shri Sarbananda Sonowal, National Security Adviser Shri Ajit Doval, माननीय रक्षा राज्य मंत्री Shri Ajay Bhatt, Shri Rajeev Chandrasekhar, MOS for Electronics and Information Technology, Admiral R Harikumar, Chief of Naval Staff, Shri Madhu S Nair, CMD CSL, यहाँ मौजूद अन्य गणमान्य अतिथिगण, मीडिया के मेरे साथियों, देवियों व सज्जनों, आज इंडियन नेवल शिप विक्रांत की कमीशनिंग के ऐतिहासिक अवसर पर माननीय प्रधानमंत्री जी का हम सबके बीच होना हम सभी के लिए एक प्रसन्नता का प्रसंग है। अपने बिजी शेड्यूल में से समय निकालकर आपने यहाँ अपनी गरिमामयी उपस्थिति प्रदान की है। मैं आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। अमृतकाल के प्रारंभ में INS Vikrant की कमीशनिंग अगले 25 वर्षों में राष्ट्र की सुरक्षा के हमारे मजबूत संकल्प को दोहराती है। INS Vikrant एक एस्पिरेशनल और सेल्फ रिलायंट इंडिया का एक एक्सेप्शनल सिंबल है। यह एक आइकन है राष्ट्र के गौरव का, राष्ट्र की शक्ति का और राष्ट्र के संकल्प का। इसकी कमीशनिंग इंडिजिनस वारशिप और कंस्ट्रक्शन की राह में एक अनप्रेसिडेंटेड अचीवमेंट है।
जैसा कि आप सभी नेवी के ट्रेडिशन से अच्छी तरह अवगत हैं, ओल्ड शिप्स नेवर डाई। 1971 के युद्ध में अपनी शानदार भूमिका निभाने वाले विक्रांत का यह नया अवतार अमृतकाल की उपलब्धि के साथ साथ हमारे फ्रीडम फाइटर्स और ब्रेव सोल्जर्स को भी एक विनम्र श्रद्धांजलि है। साथियों, बदलते समय और परिस्थितियों के अनुसार अनइंटरप्टेड मैरीटाइम ट्रेड के संचालन के लिए भारत के मैरीटाइम इंटरेस्ट को सिक्योर रखना इंडियन नेवी की सिग्निफिकेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी है। मुझे पूरा पूरा विश्वास है कि इस जिम्मेदारी के एग्जीक्यूशन के लिए एयरक्राफ्ट कैरियर से बेहतर माध्यम और कुछ नहीं हो सकता है। भारतीय नौसेना नेशनल अथवा इंटरनेशनल लेवल क्राइसिस में फर्स्ट रेस्पॉन्डर के रूप में हमेशा तैयार रहती है। INS Vikrant की कमीशनिंग से नौसेना की कैपेबिलिटी में और अधिक वृद्धि होगी। मित्रों, INS Vikrant की कमीशनिंग इस बात की पुष्टि है कि आत्मनिर्भर भारत का हमारा प्रयास कोई आइसोलेटेड पॉलिसी नहीं है। यह माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में भारत में हो रहे विशाल ट्रांसफॉर्मेटिव चेंजेस का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। इस विशाल लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए सरकार ने health, education, agriculture, trade, transport, communication आदि समस्त क्षेत्रों में पाथ ब्रेकिंग चेंजेस किए हैं। डिफेंस सेक्टर की बात करें तो सरकार ने defence production policy and export promotion policy में सुधार किए हैं। डिफेंस सेक्टर में FDI की लिमिट को बढ़ाया है और डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर्स डेवलप करने जैसे महत्वपूर्ण प्रयास किए हैं। इसके साथ इस वर्ष कैपिटल एक्विजिशन बजट का 68% यानी लगभग 85,000 करोड़ रुपए डोमेस्टिक इंडस्ट्री के लिए निर्धारित किया जाना, आर्म फोर्सेस और DPSU द्वारा इंपोर्ट्स को मिनिमाइज करने के लिए 3-3 पॉजिटिव इंडिजनाइजेशन लिस्ट जारी किया जाना भी डिफेंस सेक्टर में आत्मनिर्भरता की ओर उठाए गए ये हमारे महत्वपूर्ण कदम हैं। हमारा मिशन केवल मेक इन इंडिया ही नहीं बल्कि मेक फॉर the world है। यह है पिछले वर्ष में हुए $400 बिलियन से अधिक के एक्सपोर्ट इसके प्रमाण हैं। हम जैसे जैसे $5 ट्रिलियन इकोनॉमी की ओर तेजी से आगे बढ़ रहे हैं, आने वाले समय में ग्लोबल ट्रेड में हमारा शेयर बढ़ेगा। ग्लोबल ट्रेड में शेयर बढ़ेगा तो इसका एक बड़ा हिस्सा अनिवार्य रूप से मैरीटाइम रूट से होगा। ऐसे में हमारी सिक्योरिटी हो अथवा इकोनॉमिक इंटरेस्ट, दोनों ही दृष्टियों से यह INS Vikrant हमारे लिए अत्यंत महत्वपूर्ण साबित होगा, ऐसा मेरा विश्वास है।
मित्रों, हमारे friendly foreign countries के लिए यह कमीशनिंग एक आश्वासन भी है कि हम हमारी कलेक्टिव सिक्योरिटी की जरूरतों को पूरा करने में पूरी तरह से सक्षम हैं। हम एक free, open and inclusive Indo Pacific में विश्वास रखते हैं। इस संबंध में हमारे प्रयास माननीय प्रधानमंत्री जी के विजन सागर यानी security and growth for all in the region से गाइडेड है। इस ऐतिहासिक अवसर पर मैं इंडियन नेवी और कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड के कोलैबोरेटिव एफर्ट्स की सराहना करता हूं। साथ ही महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट से जुड़े समस्त कर्मयोगियों की भी मैं प्रशंसा करता हूं। Chief of the naval staff Admiral R Harikumar और उनकी पूरी टीम की विक्रांत की कमीशनिंग में फोकस्ड एफर्ट्स के लिए मैं सराहना करता हूं। मैं पुनः माननीय प्रधानमंत्री जी के प्रति अपना आभार व्यक्त करता हूं, जिनकी लीडरशिप और डायरेक्शन के चलते आज हम इस मुकाम पर पहुंचे हैं। हम भविष्य में निरंतर आपके गाइडेंस की आशा करते हैं। मैं INS Vikrant के कैप्टन और क्रू के भविष्य के प्रयासों में सफलता की कामना करता हूं। ईश्वर आपको हर परिस्थितियों में अजेय रखें। शं नो वरुणः, may the Lord of the water be auspicious unto us की कामना के साथ मैं अपना निवेदन समाप्त करता हूं। लोका समस्ता सुखिनो भवन्तु। वलरे नन्नी। जय हिंद।
The journey from a dream to deliverance culminates today, right here, right now, in front of us. How fortunate are we to be present here to witness a golden moment for our nation. INS Vikrant is a testimony to the passion and vision of our Navy veterans, a testimony to the relentless pursuit of excellence by our warship designers, a testimony to the years of dedication and shipbuilding expertise of Cochin Shipyard, and a crowning achievement of Indian industry and MSMEs. देवियों और सज्जनों, आधुनिकीकरण और स्वदेशीकरण के मार्ग पर चलते हुए भारतीय नौसेना ने आज एक नए मुकाम को हासिल किया है। भारत सरकार के मेक इन इंडिया और आत्मनिर्भर भारत की नीतियों पर आधारित विकास की नींव अब फलीभूत होते दिखाई दे रही है। तो आइए भारतीय नौसेना के इस सफर को एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म के माध्यम से देखें।
The Prime Minister of India's vision of Make in India and Atmanirbhar Bharat has led to self-reliance on land, at sea, and in the air.
Defence से जुड़ी हर छोटी छोटी जरूरत के लिए विदेशों पर निर्भरता हमारे देश के स्वाभिमान, हमारे आर्थिक नुकसान के साथ ही रणनीतिक रूप से बहुत ज्यादा गंभीर खतरा है। इस स्थिति से देश को बाहर निकालने के लिए 2014 के बाद हमने मिशन मोड पर काम शुरू किया है। बीते दशकों की अप्रोच से सीखते हुए आज हम सबका प्रयास उसकी ताकत से नए डिफेंस इकोसिस्टम का विकास कर रहे हैं।
The course towards Atmanirbharta has been charted by the Government of India's transformational initiatives. Positive indigenization lists promote indigenous development and design. Dedicated defense corridors boost defense production. Increase in FDI through the automatic route enhances access to modern technologies. The iDEX ecosystem supports advanced research and development. Every platform since 2014 has seen increased indigenization, creating greater opportunities for Indian industries both within and outside India. We are now a three-dimensional Atmanirbhar Navy capable of operating across the spectrum of naval operations, from disaster relief to all-out combat. Our transformation from a buyer's to a builder's navy has been inspired by a rich maritime legacy of indigenous design and construction. Today, there are 39 ships and submarines under construction in Indian shipyards. 49 more platforms have been accorded acceptance of necessity. Our future submarine program will be our largest Atmanirbhar project. Being vocal for local has led to innovation and skill development, contributing to Startup India. Atmanirbhar Bharat has not only created robust infrastructure, it has made us think bigger and bolder. What better proof than Vikrant?
Named after our first carrier, the legendary Vikrant, that played a decisive role in 1971, she will be the fourth aircraft carrier to fly the white ensign. Designed by the Indian Navy's Warship Design Bureau and built by Cochin Shipyard Limited, we now belong to a select group of countries with the capability of indigenously designing and building an aircraft carrier. Her 26,000 tons of warship-grade steel has been developed by DRDO and produced by the Steel Authority of India. Vikrant's 76% indigenous content has been achieved through partnerships with over 90 Indian OEMs, more than 100 MSMEs, and over 500 ancillary industries. Above all, Vikrant has provided direct employment for 2,000 personnel in CSL and indirect employment for 13,000 towards plowback effect to the Indian economy.
आपका लक्ष्य होना चाहिए कि भारत का जब अपनी आजादी के 100 वर्ष का पर्व मनाए, उस समय हमारी नौसेना एक अभूतपूर्व ऊंचाई पर हो।
As India powers towards a blue economy, Vikrant will strengthen the Navy's capabilities and be a force multiplier in both defensive and offensive roles.
I now request the commanding officer of INS Vikrant, Captain Vidyadhar Harke, to declare and proclaim the commissioning warrant of INS Vikrant.
Commissioning आदेश। जबकि भारत सरकार ने भारतीय नौसेना पोत विक्रांत को कमीशन करने का निर्णय लिया है, आपको यह निर्देश दिया जाता है कि आप आगे बढ़ के इस युद्ध पोत को सितंबर 2022 के दूसरे दिन पर कमीशन करें अथवा परिस्थिति अनुसार शीघ्र शीघ्र कमीशन करें। भारतीय नौसेना पोत विक्रांत को ध्वज अधिकारी दक्षिण नौसेना कमान के द्वारा प्रशासित किया जाएगा। मेरे द्वारा जारित 2 सितंबर 2022। हस्ताक्षर आर हरिकुमार, एडमिरल, नौसेना अध्यक्ष।
कितना बड़ा दिन है नौसेना के लिए, कितना ऐतिहासिक दिन है हमारे देश के लिए। और अब समय आ गया है उस आवाज को सुनने का जिसने हमारे देश को एक नई दिशा दी है। समय आ गया है उस आवाज को सुनने का जिसने हमारे पूरे देश में, समस्त भारतवासियों के दिल में आत्मविश्वास, प्रेरणा और संकल्प की भावना जागृत कर हमारे पूरे देश को एक लक्ष्य दिया, आत्मनिर्भर भारत। देवियों और सज्जनों और प्यारे बच्चों, जोरदार, दमदार, जानदार तालियों के साथ स्वागत कीजिए भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी।
इस ऐतिहासिक कार्यक्रम में उपस्थित केरला के राज्यपाल श्रीमान आरिफ मोहम्मद खान, केरल के मुख्यमंत्री श्रीमान पिनाराई विजयन जी, देश के रक्षा मंत्री श्रीमान राजनाथ सिंह जी, केंद्रीय मंत्रिमंडल के मेरे अन्य सहयोगीगण, Chief of Naval Staff Admiral R Harikumar ji, MD Cochin Shipyard, सभी विशिष्ट एवं गणमान्य अतिथिगण और इस कार्यक्रम में जुड़े मेरे प्यारे देशवासियों, आज यहां केरला के समुद्री तट पर भारत का हर भारतवासी एक नए भविष्य के सूर्योदय का साक्षी बन रहा है। INS Vikrant पर हो रहा ये आयोजन विश्व क्षितिज पर भारत के बुलंद होते हौसलों की हुंकार है। आजादी के आंदोलन में हमारे स्वतंत्रता सेनानियों ने जिस सक्षम, समर्थ और शक्तिशाली भारत का सपना देखा था, उसी एक सशक्त तस्वीर आज हम यहां देख रहे हैं। विक्रांत विशाल है, विराट है, विहंगम है। विक्रांत विशिष्ट है, विक्रांत विशेष भी है। विक्रांत केवल एक युद्धपोत नहीं है, ये 21वीं सदी के भारत के परिश्रम, प्रतिभा, प्रभाव और प्रतिबद्धता का प्रमाण है। यदि लक्ष्य दुरंत है, यात्राएं दिगंत है, समंदर और चुनौतियां अनंत है, तो भारत का उत्तर है विक्रांत। आजादी के अमृत महोत्सव का अतुलनीय अमृत है विक्रांत। आत्मनिर्भर होते भारत का अद्वितीय प्रतिबिंब है विक्रांत। ये हर भारतीय के लिए गर्व और गौरव का अनमोल अवसर है। ये हर भारतीय का मान, स्वाभिमान बढ़ाने वाला अवसर है। मैं इसके लिए हर एक देशवासी को बधाई देता हूं। साथियों, लक्ष्य कठिन से कठिन क्यों न हो, चुनौतियां बड़ी से बड़ी क्यों न हो, भारत जब ठान लेता है तो कोई भी लक्ष्य असंभव नहीं होता है। आज भारत विश्व के उन देशों में शामिल हो गया है जो स्वदेशी तकनीक से इतने विशाल एयरक्राफ्ट कैरियर का निर्माण करता है। आज INS Vikrant ने देश को एक नए विश्वास से भर दिया है, देश में एक नया भरोसा पैदा कर दिया है। आज विक्रांत को देखकर समंदर की ये लहरें समंदर की ये लहरें आह्वान कर रही है, अमर्त्य वीर पुत्र हो, अमर्त्य वीर पुत्र हो, दृढ़ प्रतिज्ञ सोच लो, प्रशस्त पुण्य पंथ है, प्रशस्त पुण्य पंथ है, बढ़े चलो, बढ़े चलो, बढ़े चलो। साथियों, इस ऐतिहासिक अवसर पर मैं भारतीय नौसेना का, कोचिन शिपयार्ड के सभी इंजीनियर्स, वैज्ञानिकों और मेरे श्रमिक भाई बहनों का अभिनंदन करता हूं, जिन्होंने इस सपने को साकार किया है। केरला की पुण्य भूमि पर देश को ये उपलब्धि एक ऐसे समय पर मिली है जब ओणम का पवित्र पर्व भी चल रहा है। मैं सभी देशवासियों को इस अवसर पर ओणम की हार्दिक शुभकामनाएं भी देता हूं। साथियों, INS Vikrant के हर भाग की अपनी एक खूबी है, एक ताकत है, अपनी एक विकास यात्रा भी है। ये स्वदेशी सामर्थ्य, स्वदेशी संसाधन और स्वदेशी कौशल का प्रतीक है। इसके एयरबेस में जो स्टील लगी है वो स्टील भी स्वदेशी है। ये स्टील डीआरडीओ के वैज्ञानिकों ने विकसित किया, भारत की कंपनियों ने प्रोड्यूस किया। एक युद्धपोत से भी ज्यादा एक तैरता हुआ एयरफील्ड है, एक तैरता हुआ शहर है। इसमें जितनी बिजली पैदा होती है उससे 5000 घरों को रोशन किया जा सकता है। इसका फ्लाइट डेक भी 2 फुटबॉल ग्राउंड के बराबर है। विक्रांत में जितने केबल्स और वायर्स इस्तेमाल हुए हैं वो कोची से शुरू हो तो काशी तक पहुंच सकते हैं।
ये जटिलता हमारे इंजीनियर्स की जीवटता का उदाहरण है। मेगा इंजीनियरिंग से लेकर नैनो सर्किट तक पहले जो भारत के लिए अकल्पनीय था, वो हकीकत में बदल रहा है। साथियों, इस बार स्वतंत्रता दिवस पर मैंने लाल किले से पंच प्राण का आह्वान किया और हमारे हरि जी ने भी इसका उल्लेख किया। इन पंच प्राणों में पहला प्राण है विकसित भारत का बड़ा संकल्प। दूसरा प्राण है गुलामी की मानसिकता का संपूर्ण त्याग। तीसरा प्राण है अपनी विरासत पर गर्व। चौथा और पांचवा प्राण है देश की एकता, एकजुटता और नागरिक कर्तव्य। INS Vikrant के निर्माण और इसकी यात्रा में हम इन सभी पंच प्राणों की ऊर्जा को देख सकते हैं। INS Vikrant इस ऊर्जा का जीवन संयंत्र है। अभी तक इस तरह के एयरक्राफ्ट कैरियर केवल विकसित देश ही बनाते थे। आज भारत ने इस लीग में शामिल होकर विकसित राष्ट्र की दिशा में एक और कदम बढ़ा दिया है। साथियों, जल परिवहन के क्षेत्र में भारत का बहुत गौरवमयी इतिहास रहा है। हमारी समृद्ध विरासत रही है। हमारे यहां नौकाओं और जहाजों से जुड़े श्लोकों में बताया गया है, दीर्घिका तरणी ही लोला, गत्वरा गामिनी तरी ही, जंगाला प्लाविनी चैव धारिणी वेगिनी तथा। ये हमारे शास्त्रों में इतना वर्णन है। दीर्घिका, तरुणी लोला, गत्वरा, गामिनी, जंगाला, प्लाविनी, धारिणी, वेगिनी। हमारे यहां जहाजों और नौकाओं के अलग अलग आकार और प्रकार होते थे। हमारे वेदों में भी नौकाओं, जहाजों और समुद्र से जुड़े कितने ही मंत्र आते हैं।
वैदिक काल से लेकर गुप्त काल और मौर्य काल तक भारत के समुद्री सामर्थ्य का डंका पूरे विश्व में बजता था। छत्रपति वीर शिवाजी महाराज ने इस समुद्री सामर्थ्य के दम पर ऐसी नौसेना का निर्माण किया जो दुश्मनों की नींद उड़ाकर रखती थी। जब अंग्रेज भारत आए तो वो भारतीय जहाजों और उनके जरिए होने वाले व्यापार की ताकत से घबराए रहते थे। इसलिए उन्होंने भारत की समुद्री सामर्थ्य की कमर तोड़ने का फैसला लिया। इतिहास गवाह है कि कैसे उस समय ब्रिटिश संसद में कानून बनाकर भारतीय जहाजों और व्यापारियों पर कड़े प्रतिबंध लगाए दिए गए थे। भारत के पास प्रतिभा थी, अनुभव था, लेकिन हमारे लोग इस कुटिलता के लिए मानसिक रूप से तैयार नहीं थे। हम कमजोर पड़े और उसके बाद गुलामी के कालखंड में अपनी ताकत को धीरे धीरे भुला बैठे। अब आजादी के अमृत काल में भारत अपनी उस खोई हुई शक्ति को वापस ला रहा है, उस ऊर्जा को फिर से जगा रहा है। साथियों, आज 2 सितंबर 2022 की ऐतिहासिक तारीख को इतिहास बदलने वाला एक और काम हुआ है। आज भारत ने गुलामी के एक निशान, गुलामी के एक बोझ को अपने सीने से उतार दिया है। आज से भारतीय नौसेना को एक नया ध्वज मिला है। अब तक भारतीय नौसेना के ध्वज पर गुलामी की पहचान बनी हुई थी, लेकिन अब आज से छत्रपति शिवाजी महाराज से प्रेरित नौसेना का नया ध्वज समंदर और आसमान में लहराएगा।
कभी रामधारी सिंह दिनकर जी ने अपनी कविता में लिखा था, नवीन सूर्य की नई प्रभा, नवीन सूर्य की नवीन प्रभा, नमो नमो नमो, नमो स्वतंत्र भारत की ध्वजा, नमो नमो नमो। आज इसी ध्वज वंदना के साथ मैं ये नया ध्वज नौसेना के जनक छत्रपति वीर शिवाजी महाराज को समर्पित करता हूं। मुझे विश्वास है भारतीयता की भावना से ओतप्रोत ये नया ध्वज भारतीय नौसेना के आत्मबल और आत्मसम्मान को नई ऊर्जा देगा। साथियों, हमारी सेनाओं में किस तरह बदलाव आ रहा है, उसका एक और अहम पक्ष मैं सभी देशवासियों के सामने रखना चाहता हूं। विक्रांत जब हमारे समुद्री क्षेत्र की सुरक्षा के लिए उतरेगा तो उस पर नौसेना की अनेक महिला सैनिक भी तैनात रहेगी। समंदर की अथाह शक्ति के साथ असीम महिला शक्ति ये नए भारत की बुलंद पहचान बन रही है। मुझे बताया गया है कि अभी नेवी में करीब 600 महिला ऑफिसर्स हैं, लेकिन हम इंडियन नेवी ने अपनी सभी शाखाओं को महिलाओं के लिए खोलने का फैसला किया है। जो पाबंदियां थी वो अब हट रही है। जैसे समर्थ लहरों के लिए कोई दायरे नहीं होते, वैसे ही भारत की बेटियों के लिए भी अब कोई दायरे या बंधन नहीं है। अभी एक दो साल पहले विमेन ऑफिसर्स ने तारिणी बोट से पूरी पृथ्वी की परिक्रमा की थी। आने वाले समय में ऐसे पराक्रम के लिए कितनी ही बेटियां आगे आएगी, दुनिया को अपनी शक्ति से परिचित करवाएगी।
नेवी की तरह ही तीनों सशस्त्र सेनाओं में युद्ध भूमिकाओं में महिलाओं को शामिल किया जा रहा है। उनके लिए नई जिम्मेदारियों के रास्ते खोले जा रहे हैं। साथियों, आत्मनिर्भरता और आजादी को एक दूसरे का पूरक कहा जाता है। जो देश जितना किसी दूसरे देश पर निर्भर है, उतना ही उसके लिए संकट है। जो देश जितना आत्मनिर्भर है, वो उतना ही सशक्त है। कोरोना के संकट काल में हम सभी ने आत्मनिर्भर होने की इस ताकत को देखा है, समझा है, अनुभव किया है। इसलिए आज भारत आत्मनिर्भर होने के लिए पूरी शक्ति से काम कर रहा है। आज अगर अथाह समंदर में भारत की ताकत का उद्घोष करने के लिए INS Vikrant तैयार है, तो अनंत आकाश में यही गर्जना हमारे तेजस कर रहे हैं। इस बार 15 अगस्त को पूरे देश ने लाल किले से स्वदेशी तोप की हुंकार भी सुनी है। आजादी के 75 साल बाद सेनाओं में रिफॉर्म करके भारत अपनी सेनाओं को निरंतर आधुनिक बना रहा है, आत्मनिर्भर बना रहा है। हमारी सेनाओं ने ऐसे उपकरणों की एक लंबी लिस्ट भी बनाई है जिनकी खरीद अब स्वदेशी कंपनियों से ही की जाएगी। डिफेंस सेक्टर में रिसर्च और डेवलपमेंट के लिए 25% बजट भी देश की यूनिवर्सिटीज और देश की कंपनियों को ही उपलब्ध कराने का निर्णय लिया गया है। तमिलनाडु और उत्तर प्रदेश में दो बड़े डिफेंस कॉरिडोर भी विकसित हो रहे हैं। डिफेंस सेक्टर में आत्मनिर्भरता के लिए उठाए जा रहे इन कदमों से देश में रोजगार के अनेकों नए अवसर पैदा हो रहे हैं। साथियों, एक बार लाल किले से मैंने नागरिक कर्तव्य इसकी भी बात कही है, इस बार मैंने उसको दोहराया भी है। बूंद बूंद जल से जैसे विराट समंदर बन जाता है, वैसे ही भारत का एक एक नागरिक वोकल फॉर लोकल, अगर वोकल फॉर लोकल के मंत्र को जीना प्रारंभ कर देगा तो देश को आत्मनिर्भर बनने में अधिक समय नहीं लगेगा। जब सभी देशवासी लोकल के लिए वोकल होंगे तो उसकी गूंज सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में सुनाई देगी। और देखते ही देखते दुनिया के जो भी मैन्युफैक्चरर होंगे उनको भी मजबूरन भारत में आकर के मैन्युफैक्चरिंग के रास्ते पर चलना पड़ेगा। ये ताकत एक एक नागरिक के अपने आप में तजुर्बे में है। साथियों, आज जिस तेजी से वैश्विक परिवेश बदल रहा है, वैश्विक परिदृश्य बदल रहा है, उसने विश्व को मल्टीपोलर बना दिया है। इसलिए आने वाले समय में भविष्य की गतिविधियां और सक्रियता का केंद्र कहां होगा, ये भविष्य दृष्टि बहुत जरूरी हो जाती है। उदाहरण के तौर पर पिछले समय में इंडो पैसिफिक रीजन और इंडियन ओशन में सुरक्षा चिंताओं को लंबे समय तक नजरअंदाज किया जाता रहा, लेकिन आज ये क्षेत्र हमारे लिए देश की बड़ी रक्षा प्राथमिकता है। इसलिए हम नौसेना के लिए बजट बढ़ाने से लेकर उसकी क्षमता बढ़ाने तक हर दिशा में काम कर रहे हैं। आज चाहे ऑफशोर पेट्रोल वेसल्स हो, सबमरीन्स हो या एयरक्राफ्ट कैरियर्स हो, आज भारत की नौसेना की ताकत अभूतपूर्व गति से बढ़ रही है। इससे आने वाले समय में हमारी नेवी और मजबूत होगी।
ज्यादा सुरक्षित सी लेन्स, बेहतर मॉनिटरिंग और बेहतर प्रोटेक्शन से हमारा एक्सपोर्ट, मैरीटाइम ट्रेड और मैरीटाइम प्रोडक्शन भी बढ़ेगा। इससे केवल भारत ही नहीं बल्कि दुनिया के दूसरे देशों और विशेषकर हमारे पड़ोसी मित्र राष्ट्रों के लिए व्यापार और समृद्धि के नए रास्ते खुलेंगे। साथियों, हमारे यहां शास्त्रों में कहा जाता है और बहुत महत्वपूर्ण बात कही जाती है, और जिस बात को हमारे लोगों ने संस्कार के रूप में जिया है, हमारे यहां शास्त्रों में कहा गया है, विद्या विवादाय, धनम मदाय, शक्ति ही परेशान परपीड़नाय, खलस्य साधो विपरीतम एतत् ज्ञानाय दानाय च रक्षणाय। अर्थात दुष्ट की विद्या विवाद करने के लिए, धन घमंड करने के लिए और शक्ति दुष्करों को प्रताड़ित करने के लिए होती है। लेकिन सज्जन के लिए ये ज्ञान, दान और कमजोर की रक्षा का जरिया होता है। यही भारत का संस्कार है। इसलिए विश्व को सशक्त भारत की ज्यादा जरूरत है। मैंने एक बार पढ़ा था कि एक बार जब डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम से किसी ने पूछा कि आपका व्यक्तित्व तो बड़ा शांतिप्रिय है, आप तो बड़े शांत व्यक्ति लगते हैं, तो आपको हथियारों की क्या जरूरत लगती है? कलाम साहब ने कहा था, शक्ति और शांति एक दूसरे के लिए जरूरी है। और इसलिए आज भारत बल और बदलाव दोनों को एक साथ लेकर चल रहा है। मुझे विश्वास है सशक्त भारत शांत और सुरक्षित विश्व का मार्ग प्रशस्त करेगा। इसी भाव के साथ हमारे बहादुर जवानों को, वीर सेनानियों को आदरपूर्वक उनका गर्व करते हुए आज के इस महत्वपूर्ण अवसर को उनकी वीरता को समर्पित करते हुए आप सबका मैं हृदय से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। जय हिंद।
देवियों और सज्जनों, भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की भव्य उपस्थिति में एक बुलंद आवाज में मेरे साथ तीन जय पुकारेंगे। INS Vikrant की, भारतीय नौसेना की, भारत माता की। Pay attention all positions. 5 minutes to Nishan.
Speech ahead of the ritual breaking of the commissioning pennant, which will happen just moments from now, right after the ceremonial hoisting of the Indian Navy's proud new pennant on board INS Vikramaditya.
Ladies and gentlemen, as you can see, the Honorable Prime Minister, along with the dignitaries, is now proceeding to the flight deck of INS Vikrant.
This is the Prime Minister walking up the gangplank up onto INS Vikrant. He's on deck now.
Nishan ceremony, where the new naval ensign will be hoisted on INS Vikrant. A ceremonial guard is positioned there, and we shall shortly move to the commentator's desk on board the Vikrant. I would also like to remind our distinguished guest here that once the guard commander orders national salute, the national anthem would be played. Ladies and gentlemen, when the national anthem is played, all of you are requested to rise at your positions.
Very, very emotional moment you're about to witness, viewer, of what happens on board INS Vikrant. Not only is it the first time that the ensign goes up.
Our guests here this morning would be delighted to know that the live broadcast of this ceremony is being broadcast on Doordarshan, our national television. And not only is the broadcast going all over India, but also all across the world over satellite television and the internet. Big thanks to the crew from Doordarshan.
As we mentioned earlier in the afternoon, in the morning, after the national anthem, we will be having a fly past. In fact, two of them. Due to prevailing weather conditions, we are all seated here, so we may not be able to have a close look at the flight past, but I'm quite certain that we are going to feel and hear the fly past.
तो ये तस्वीरें आप देख रहे हैं इस वक्त देश के पहले स्वदेशी विमान वाहक पोत INS Vikrant पर, जिसे कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड ने बनाया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे हैं इस पूरी कमीशन सेरेमनी में और अब यहां पर निशान समारोह देखने को मिलेगा और प्रधानमंत्री इस वक्त फ्लाइंग डेक के ऊपर तमाम वरिष्ठ लोगों के साथ में, और ये भव्यता विशालता दर्शाता है किस प्रकार से देश ने आज रक्षा के क्षेत्र में एक बहुत बड़ा दिन हासिल किया है।
Sound control, all set.
Flight deck of INS Vikrant commissioning will be marked by hoisting the tricolour on the flag staff at the ski jump and the simultaneous hosting of the naval ensign on the ensign staff at the aft or the rear of the ship. Vikrant Vishesh hai, Vikrant Vishisht hai. Vikrant is special, Vikrant is superior. In the words of Honorable Prime Minister, INS Vikrant symbolizes Atmanirbhar Bharat.
और ये तस्वीरें अब निशान समारोह की तैयारियां, कलर सेरेमनी जिसको कहा जाता है, और अपने आप में ये बेहद महत्वपूर्ण क्योंकि हर नौसैनिक युद्धपोत पर दो ध्वज होते हैं और अग्रिम भाग में राष्ट्र ध्वज एवं पिछले भाग में नौसेना का निशान होता है। वो नौसेना का निशान जो आज नए रूप में, नए स्वरूप में, भारतीय रूप में आज नौसेना को मिला है।
The color guard will be giving salute to the Prime Minister. The color guard giving salute to the flag, the naval band playing the national anthem in some time during the hosting of the tricolour and the ensign.
पूरे सम्मान के साथ हमने देखा किस प्रकार से राष्ट्रगान के साथ में यहाँ पर निशान सेरेमनी हुई और जो नेवी का ध्वज है वो लहराता नजर आ रहा है इस वक्त INS Vikrant पर। और ये नया ध्वज है जिसमें आज नया निशान देखने को मिल रहा है और औपनिवेशिक काल जिसमें गुलामी की मानसिकता
You can take your seat, ladies and gentlemen.
देवी और सज्जनों, अब मुख्य अतिथि सभी गणमान्यों के साथ फलक के अनावरण के लिए जहाज के सुपर स्ट्रक्चर की ओर प्रस्थान कर रहे हैं।
झलकती थी उससे आगे बढ़ते हुए आज भारतीयता का एक नया उत्कर्ष और देखने को मिला। और ये फ्लाई पास की शुरुआत होती हुई दिखाई पड़ रही है। यहाँ पे हम साफ तौर पे देख सकते हैं ये तमाम जो विमान हैं जो इस वक्त आपको दिखाई पड़ रहे हैं।
Spectacular display of naval's air prowess.
Three Chetaks maneuvering, followed by advanced light helicopter, three advanced light helicopter led by Commander B.
ऊपर आकाश में देखिए, राष्ट्रीय ध्वज एवं नेवल एनसाइन का गर्व से वहन करते हुए तीन चेतक helicopter का पहला हवाई दस्ता, जिसका नेतृत्व कर रहे हैं commander Ishan Mahapatra.
Madhukiran and Chetak led by Commander Ishan Mahapatra.
बिल्कुल ये तस्वीरें अपने आप में दिखाती हैं किस प्रकार से ये फ्लाई पास्ट, जहां पर 3 चेतक हवाई जहाज, इसके अलावा 3 एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर, साथ ही साथ यहां पर सीइंग 42 ब्रेवो हेलीकॉप्टर और इन तमाम की गड़गड़ाहट साफ तौर पर प्रधानमंत्री इसको निहारते हुए और ये भारत की इस भव्यता को दिखलाते हैं।
आसमान में अपनी नजरें गड़ाए रखिएगा, क्योंकि अब आ रहे हैं कमांडर बी मधुकिरण की अगुवाई में भारत में ही निर्मित एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर।
नौसेना का निशान ध्वज इनके साथ में, राष्ट्रध्वज इनके साथ में, ये गड़गड़ाहट बताती है कि भारत की रक्षा क्षमताएं किस हद तक बढ़ गई हैं और आत्मनिर्भर भारत ये आज दुनिया को बताने में सक्षम है कि हम कैसे दुनिया में आगे अग्रणी भूमिका निभाने को तत्पर हैं।
Prime Minister waving at the rotary wings as three Chetaks and three advanced light helicopters, as well as Bravo 42B, led by Commander Harpreet Singh Baweja, displaying Naval's air prowess. Sea King 42B or Sea King 42 Bravo.
इनके ठीक पीछे है पनडुब्बी प्रतिरोधी Sea King 42 Bravo helicopter, commander Harpreet Singh Baweja की अगुवाई में।
Sea King 42 Bravo helicopter commander Harpreet Singh Baweja के नेतृत्व में ये तमाम फ्लाई पास नजर आ रहा है और हमने देखा किस प्रकार से 3 चेतक, इसके अलावा 3 एडवांस हाई हेलीकॉप्टर, साथ ही साथ सी किंग 42 ब्रेवो हेलीकॉप्टर ये नजर आ रहे हैं और प्रधानमंत्री एक तरीके से हाथ हिलाकर अभिवादन करते हुए गड़गड़ाहट बताती है हमारी बढ़ती हुई रक्षा क्षमताओं की, आत्मनिर्भर होते रक्षा के क्षेत्र में भारत की और आज का दिन बेहद ऐतिहासिक।
Absolutely. And INS Vikrant now would be capable of operating an air wing consisting of at least 30 aircraft, which will be comprising of MiG-29K fighter jets, amongst others. And remember why this is special. Indigenously manufactured advanced light helicopters that you just saw a while back on your screens, and also some light combat aircraft from Indian Navy will be positioned.
अब माननीय प्रधानमंत्री जहाज के फलक का अनावरण करेंगे।
और बिल्कुल अपने आप में बेहद खास, क्योंकि विक्रांत, INS Vikrant बहुत खास है और अब एक तरीके से देखा जाए आज ये भारत के लिए रक्षा के क्षेत्र में बेहद महत्वपूर्ण। और इस विक्रांत, INS Vikrant की बात की जाए तो अब ये नौसेना को समर्पित होने जा रहा है और ये unveiling of plaque Vikrant, Indian naval ship Vikrant INS को एक तरीके से नौसेना को समर्पित किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने।
जोरदार तालियों के साथ आइए स्वागत करते हैं भारतीय नौसेना में INS Vikrant का।
रक्षा मंत्री हमको यहां नजर आ रहे हैं।
Ship's plaque being unveiled by Honorable Prime Minister in the presence of Honorable Raksha Mantri, Shri Rajnath Singh. This is going to be soon followed by the presentation of memento.
अब नौसेना प्रमुख एवं Cochin shipyard limited के अध्यक्ष एवं प्रबंधक निर्देशक द्वारा माननीय प्रधानमंत्री जी को स्मृति चिन्ह प्रस्तुत किया जाएगा।
in a while. We also saw a while back Prime Minister, yes, presentation of memento by Chief of Naval Staff to Honorable Prime Minister of India.
नौसेना प्रमुख एडमिरल आर हरि कुमार अब माननीय प्रधानमंत्री जी को INS Vikrant का एक प्रतिरूप प्रस्तुत करेंगे। माननीय प्रधानमंत्री अब कमान अधिकारी कैप्टन विद्याधर हरके को रजत ताले का हस्तांतरित करेंगे। अब मुख्य अतिथि सभी गणमान्यों के साथ छाया चित्रण के लिए स्की जंप की तरफ बढ़ रहे हैं। आकाश को अपनी गूंज से अलंकृत कर रहे अब आ रहे हैं हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड द्वारा निर्मित डॉर्नियर विमान, जिनका नेतृत्व कर रहे हैं कैप्टन अर्जुन मेनन। अब आ रहा है सैन्य सर्वेक्षण में सबसे कुशल अत्याधुनिक पनडुब्बी प्रतिरोधी उपकरणों से lace P-8I विमान, जिसके चालक हैं commander Kuldeep Mehta.
Fly past of major 6 wing aircrafts, 3 Dorniers from Hindustan Aeronautics Limited, led by Captain Arjun Menon. P-81, P-8I, 1 P-8I on your screen, maneuvering, followed by 3 Hawks, led by Commander Shailesh Singh Rana.
और अब बारी है प्रशिक्षण के लिए उपयोग में लाए जाने वाले हॉक लड़ाकू विमानों की। इस दस्ते का नेतृत्व कर रहे हैं कमांडर शैलेश सिंह राणा। और अंत में ध्वनि की दुगनी गति से उड़ने में सक्षम आसमान को चीरते आ रहा है मिग-29 के लड़ाकू विमानों का यह दस्ता, जिसका नेतृत्व कर रहे हैं कैप्टन SS Sambyal.
We can now officially call it INS Vikrant. It is now a part officially of the Indian Navy. These beautiful images coming just moments after the ceremonial commissioning of the warship. So Akshita, the ship is now basically ready for the Indian Navy. And now it gets to sail out and be fully under control of the Indian Navy. That's what the Prime Minister has just done.
And there the Prime Minister, the Kerala Chief Minister, all on board the INS Vikrant for the very first time, with it officially being commissioned. We're lucky that the skies have cleared up there in Kochi. It's been extremely rainy for the last few days, but we're getting to see, as a result of that, this wonderful flypast that's underway currently. Now, post this flypast, Prime Minister Narendra Modi will be departing from that venue with the official ceremony also completed now. He also unveiled the plaque that you saw earlier. You have Prime Minister there earlier at the flypast, waving at the aircraft as they flew by, jetted by very, very soon. But this is just a glimpse, Shiv, into the spectacular capabilities of the INS Vikrant as an aircraft carrier and how truly it's a game changer for our forces, for the Navy.
Truly is a game changer. It's India's first indigenous aircraft carrier, and these pictures are not going to be forgotten anytime soon. The ceremonial commissioning of a 45,000-ton indigenous warship With its pennant being unveiled on a same day that the Indian Navy's new ensign has also been unveiled, is a day of double pride really for the Indian Navy. It doesn't really happen very often that a military arm gets to commission its biggest ever indigenous platform, as well as get its new identity. It's truly going to be an overwhelming day for Indian Navy personnel, Indian Navy veterans, many of whom are in Kochi today. They've been there by special invitation to witness this extremely auspicious day firsthand, and the echoes of today will be going quite far and wide. Abhishek Bhalla, our National Bureau head, is with us live. He's the first journalist to be on INS Vikrant, and he's there now for the commissioning ceremony, which has just ended. Abhishek, she's ready for the Indian Navy. She's now part of the Indian Navy. Nice, quick ceremony with the Prime Minister there.
That's right, Shiv. And now the big challenge starts for the crew of INS Vikrant. We can call it INS Vikrant now after the official induction has taken place. And from here onwards, you know, is the next journey of INS Vikrant to be completely combat ready. And very soon, INS Vikrant will be setting sail, and that's when the aircraft trials will start. And that's the real challenge and the real reason for which Vikrant has been readied. It might take another 3-4 months for those trials to begin. And by May next year, I've been told, is when Vikrant will be completely battle ready. What that means is that all air operations will begin by then. It will be fully equipped with all weaponry. The Barak missiles that are supposed to be there will be on board by then. And from here onwards, we'll see that very soon India will have two aircraft carriers functioning together. And that's why this is a game changer, Shiv and Akshita. There was a very brief period between 2013 and 2017 when Indian Navy had two aircraft carriers. But now we can say that maybe for the next 25-30 years, definitely the Indian Navy will have two aircraft carriers. Vikramaditya is already on the western coast as of now, and Vikrant will be expected to sail in the Bay of Bengal in the eastern coast. So both coastlines of India will have at least one aircraft carrier, and even if one goes into maintenance, the other will be functional. So that's a big change from the past as far as Indian Navy's operations are concerned.
Abhishek, I was just going to ask you that as well. Where is INS Vikrant headed next? What's the next journey? Which sea will she cover?
Well, for the time being, it will start with air trials. It might take another couple of months, maybe 3-4 months, in fact. And once those air operations start, those air trials start, after that, a few more months for Vikrant to be completely ready for carrying out any kind of operations, be it offensive operations or reconnaissance that's required from on board. And that's the reason why Vikrant has two runways. One runway is meant for quick operations, mainly recce operations or training sorties without a payload. That's when the shorter runway will be used, and there is a longer runway for equipping MiG-29Ks that can take off within 2 or 3 seconds of one taking off, the other can take off with a heavy payload to ensure an offensive operation can be launched.
Abhishek, it's going to take about a year for the aircraft complement to be fully operational. There will be aviation tests that happen, very soon, because the MiG-29K fighter aircraft, which are basically the teeth of INS Vikrant, haven't yet flown off the aircraft carrier. So over the next few months, those crucial aviation trials will also be happening, Abhishek.
That's right, Shiv, and that's the reason why it will take a few more months for the Vikrant to be battle ready, if we can say so. Even though it's completely functional, it will be sailing in the seas. But those trials can only take place when Vikrant is sailing with all its crew, because those operations are just like real-time operations. You know, once the ship is ready, that's when the Navy can test its air assets on board. As far as the helicopter operations are concerned, they can be carried out without much delay. But the MiG-29Ks really need to take off from that lovely ski jump that the INS Vikrant has, and ensuring that these operations are smooth. The runway is designed in a way that it just takes 2 or 3 seconds for an aircraft to take off after one aircraft has landed. So all of that will be tried and tested. And as we've been discussing, two aircraft carriers working simultaneously means a whole lot will change for Indian Navy's capabilities. Vikrant has 4 gas turbines, which means it's more powerful than other aircraft carriers, can go on sailing for 70 days without needing to refuel. So these are some of the aspects that make the Vikrant a very potent and efficient war machine.
It's also, a day of Great anticipation for the Indian Navy, because like Abhishek, you just pointed out, the ceremonies are done. Now the real work begins. Because let's be very honest, the Indian Navy has a lot of experience operating aircraft carriers. It has done so since the 1950s when the original INS Vikrant first came. But a new ship is always a challenge. You always have to break it in, get used to its own uniqueness, and get it going as a war machine. But today is also a day of great symbolism, viewer, because remember, the old Indian Navy ensign, or its nishan, its identity, its flag, has been changed once again. The Navy had wanted this. The Indian government has executed the removal of the St. George's Cross. It happened once before in 2001 under Prime Minister Vajpayee. The St. George's Cross, which is of course a relic of the British era, has been removed, and a naval crest in gold, which is the Ashoka emblem and the anchor on a shield enclosed in a navy blue octagon, echoing Chhatrapati Shivaji Maharaj's royal seal, is the new ensign of the Indian Navy. So Akshita, this is the new flag that goes up now on every single Indian Navy warship.
And there's a lot of discussion, a lot of curiosity, Shiv, about this new design, about this new ensign. The St. George Cross is out. You see now that octagonal shape in deep blue. And as we, in fact, get to all the latest updates, but let's focus on that ensign for a brief moment. And Shiv, if you could explain to us why we're seeing this kind of an octagonal shape. You said it's representative of Shivaji Maharaj. So why is this a tribute to him?
Yes. Well, Shivaji Maharaj is considered in many ways the father of India's maritime tradition. Remember that India's maritime tradition goes back millennia, Akshita, to the Chola dynasty, which sent their ships to Southeast Asia. The Marathas sent their ships all across the Arabian Sea as well. So the naval traditions, as it were, for trade as well as for combat purposes, is a well-established legacy of Indian history from both the Cholas and the Marathas. But I want to ask Abhishek, in fact, on that. Abhishek, what's the buzz on the ground with the new ensign? There was a lot of suspense, anticipation over the replacement of this very sacred symbol of the Indian Navy. What's the buzz? What's the mood in the Indian Navy over this? They must be very proud.
Yeah, it's an exciting moment, Shiv. And the fact that the new Nishan or the new flag has been unveiled for the first time at INS Vikrant, that itself tells you the importance of both these things happening together. The Navy and the government chose INS Vikrant To be the platform on which this new flag will be unveiled for the first time. And in fact, when that flag was hoisted, it went up and the national anthem was sung. It was a great moment, not just for people in uniform, but so many others, including us sitting and standing here in this pavilion, looking at those big screens where the entire ceremony was could be viewed. So it was a moment to be cherished. And I mean, what can I say? Really, really fortunate to be present here and literally watching this kind of fanfare during the ceremony. So yeah, it's a great moment for everybody who follows Indian military, who's been part of the Indian Navy, and so many of us who are present here.
Clearly a moment of great pride when we saw that flag going up for the very first time on board the INS Vikrant. This now becomes the official symbol, the identity for the Navy. And let's play out for you an excerpt of what Prime Minister Modi had to say about this ensign.
आज 2 सितंबर 2022 की ऐतिहासिक तारीख को इतिहास बदलने वाला एक और काम हुआ है। आज भारत ने गुलामी के एक निशान, गुलामी के एक बोझ को अपने सीने से उतार दिया है। आज से भारतीय नौसेना को एक नया ध्वज मिला है। अब तक भारतीय नौसेना के ध्वज पर गुलामी की पहचान बनी हुई थी, लेकिन अब आज से छत्रपति शिवाजी महाराज से प्रेरित नौसेना का नया ध्वज समंदर और आसमान में लहराएगा। अभी तक इस तरह के एयरक्राफ्ट कैरियर केवल विकसित देश ही बनाते थे। आज भारत ने इस लीग में शामिल होकर विकसित राष्ट्र की दिशा में एक और कदम बढ़ा दिया है। साथियों, जल परिवहन के क्षेत्र में भारत का बहुत गौरवमयी इतिहास रहा है। हमारी समृद्ध विरासत रही है। हमारे यहां नौकाओं और जहाजों से जुड़े श्लोकों में बताया गया है, दीर्घिका तरणी ही लोला, गत्वरा गामिनी तरी ही, जंगाला प्लाविनी चैव धारिणी वेगिनी तथा। ये हमारे शास्त्रों में इतना वर्णन है। दीर्घिका, तरुणी लोला, गत्वरा, गामिनी, जंगाला, प्लाविनी, धारिणी, वेगिनी। हमारे यहां जहाजों और नौकाओं के अलग अलग आकार और प्रकार होते थे। हमारे वेदों में भी नौकाओं, जहाजों और समुद्र से जुड़े कितने ही मंत्र आते हैं। वैदिक काल से लेकर गुप्त काल और मौर्य काल तक भारत के समुद्री सामर्थ्य का डंका पूरे विश्व में बजता था। इन पंच प्राणों में पहला प्राण है विकसित भारत का बड़ा संकल्प। दूसरा प्राण है गुलामी की मानसिकता का संपूर्ण त्याग। तीसरा प्राण है अपनी विरासत पर गर्व। चौथा और पांचवा प्राण है देश की एकता, एकजुटता और नागरिक कर्तव्य। INS Vikrant के निर्माण और इसकी यात्रा में हम इन सभी पंच प्राणों की ऊर्जा को देख सकते हैं। INS Vikrant इस ऊर्जा का जीवन संयंत्र है। साथियों, INS Vikrant के हर भाग की अपनी एक खूबी है, एक ताकत है, अपनी एक विकास यात्रा भी है। ये स्वदेशी सामर्थ्य, स्वदेशी संसाधन और स्वदेशी कौशल का प्रतीक है। इसके एयरबेस में जो स्टील लगी है वो स्टील भी स्वदेशी है। ये स्टील डीआरडीओ के वैज्ञानिकों ने विकसित किया, भारत की कंपनियों ने प्रोड्यूस किया। एक युद्धपोत से भी ज्यादा एक तैरता हुआ एयरफील्ड है, एक तैरता हुआ शहर है।
इसमें जितनी बिजली पैदा होती है उससे 5000 घरों को रोशन किया जा सकता है। इसका फ्लाइट डेक भी 2 फुटबॉल ग्राउंड के बराबर है। विक्रांत में जितने केबल्स और वायर्स इस्तेमाल हुए हैं वो कोची से शुरू हो तो काशी तक पहुंच सकते हैं। ये जटिलता हमारे इंजीनियर्स की जीवटता का उदाहरण है। मेगा इंजीनियरिंग से लेकर नैनो सर्किट तक पहले जो भारत के लिए अकल्पनीय था वो हकीकत में बदल रहा है। इस ऐतिहासिक अवसर पर मैं भारतीय नौसेना का, कोचिन शिपयार्ड के सभी इंजीनियर्स, वैज्ञानिकों और मेरे श्रमिक भाई बहनों का अभिनंदन करता हूं जिन्होंने इस सपने को साकार किया है। आज भारत विश्व के उन देशों में शामिल हो गया है जो स्वदेशी तकनीक से इतने विशाल एयरक्राफ्ट कैरियर का निर्माण करता है। आज INS Vikrant ने देश को एक नए विश्वास से भर दिया है, देश में एक नया भरोसा पैदा कर दिया है। आज विक्रांत को देखकर समंदर की ये लहरें, समंदर की ये लहरें आह्वान कर रही है, अमर्त्य वीर पुत्र हो, अमर्त्य वीर पुत्र हो, दृढ़ प्रतिज्ञ सोच लो, प्रशस्त पुण्य पंथ है, प्रशस्त पुण्य पंथ है, बढ़े चलो, बढ़े चलो, बढ़े चलो। विक्रांत विशाल है, विराट है, विहंगम है। विक्रांत विशिष्ट है, विक्रांत विशेष भी है। विक्रांत केवल एक युद्धपोत नहीं है, ये 21वीं सदी के भारत के परिश्रम, प्रतिभा, प्रभाव और प्रतिबद्धता का प्रमाण है।
यदि लक्ष्य दुरंत है, यात्राएं दिगंत है, समंदर और चुनौतियां अनंत है, तो भारत का उत्तर है विक्रांत। आजादी के अमृत महोत्सव का अतुलनीय अमृत है विक्रांत। आत्मनिर्भर होते भारत का अद्वितीय प्रतिबिंब है विक्रांत। ये हर भारतीय के लिए गर्व और गौरव का अनमोल अवसर है। ये हर भारतीय का मान, स्वाभिमान बढ़ाने वाला अवसर है। मैं इसके लिए हर एक देशवासी को बधाई देता हूं।
So those were some of the highlights of what Prime Minister Modi said while going ahead and commissioning INS Vikrant. Imagine this. This particular warship, this aircraft carrier, end-to-end is two football fields combined. That's the length and how massive the INS Vikrant is. But Shiv, as someone who's covered the defense beat for so long, what's that one feature that truly stands out for you about the INS Vikrant?
The feature that stands out is that it's Indian. You know, I can't stress that enough because, Akshita, India has operated aircraft carriers for over, half a century, from the 1950s when the original Vikrant came. But the very fact that INS Vikrant has been manufactured in India, most people are not ever going to be able to appreciate what an incredibly daunting task this has been. The fact that 45,000 tons of technology, metal, and basically an airport on deck, is something that you know, like you earlier said, Akshita, an exclusive club of 6 nations have been able to achieve that kind of technology. This is not a ship. Remember, many people think, oh, it's just another ship that is just large and you get some aircraft landing on it, no big deal. It is completely different from any ship because it's got to be able to launch and recover aircraft. Helicopters are going to be able to land on it. They've got to park them in large numbers. They've got to move in a large carrier battle group. They've got to have all kinds of sensors for self-protection because aircraft carriers are basically big fat targets at sea. So, it's a very exciting time, but also a time of a certain degree of nervousness and anticipation because our brave Indian Navy personnel will be getting used to the ship. Like getting a new car, which is such a simplistic example. But for those first few days, you're getting used to the smells, the sights, the sounds of the car. Imagine 2 football fields, <laughs> like you said, Akshita, and 15 decks, all those hundreds of thousands of square meters of Space to actually explore. This is, I don't think any one sailor will ever be able to, in their entire career, see all of this ship. That's the amazing and scary part about a ship the size of INS Vikrant. We've got some breaking news coming in now.
There's unfortunately, at this moment of pride for the entire country, a bit of politics also that's erupted. And we're going to briefly focus on that, the kind of reactions that have come in, even as the Prime Minister was commissioning INS Vikrant. The Congress has attacked the Modi government over this launch, and essentially they're serving a reminder. But Congress's Jairam Ramesh saying that INS Vikrant is a collective effort of all governments. So a credit war, Shiv, which has broken out now. The Congress essentially trying to serve a reminder to the BJP, to the Modi government, saying that, look, you have to recognize that this is the work of many governments put together, and that's how you're seeing this commissioning of INS Vikrant. He's saying governments since 1999 came together for this. Well, the Prime Minister acknowledges this question.
Yeah. I find this kind of war for credit is very familiar, Akshita, but it's also unsurprising because this kind of thing has always happened between governments. It's very unseemly, kind of distasteful on a symbolic, ceremonial, sacred day for the Indian Navy, for political parties to be bickering for credit in this sort of public manner on social media. Jairam Ramesh is the one who's done that. I personally believe that the people who should be, getting credit today are the workers, the welders, the designers, the people who've labored for nearly 2 decades to put this incredible ship together. But politics is never really far away, and especially when it comes to credit politics, because the Congress has always seen the BJP and the Modi government as one that takes credit for the good things that Congress governments in the past has also done. Mausami, familiar credit politics breaking out during the commissioning of INS Vikrant.
Absolutely, Shiv, and the way you were explaining and elaborating about the INS Vikrant, it is definitely a moment of pride for all Indians. But unfortunate, here there is a battle for one-upmanship as far as political contribution to the INS Vikrant is concerned, because Jairam Ramesh, who's always been very quick on Twitter to actually rebut allegations or launch a frontal attack here, in fact, reminding the Prime Minister that INS Vikrant played a crucial role in 1971 as well. And since 1999, it's the successive governments who have actually contributed to this day. And even as you did elaborate that it is our Navy personnel who need to be celebrated at this moment, and all those Days of hard labor and work by the men and women who are behind this. He seems to agree, but politics still prevailing over the entire inauguration.
You know, Shiv is right, Maushami, in saying that this kind of takes away from the contribution of so many of those workers who've been putting in so much of time and sweat for the last many, many years on this. So while we've reported on the credit report and the politics, let's shift our focus to, in fact, the credit where it's due, to the people, the workers of INS Vikrant, and hail what they've done, whichever government deserves credit or not. Let's cut across to more breaking news. This is on the other big momentous moment today that we saw when the Indian Navy got a new ensign, a new symbol, a new identity. And the Prime Minister has sent across a strong message during the launch of that ensign, Shiv.
That's right. The Prime Minister says today India has taken off a trace of slavery, a burden of the British Raj colonial era on this historic date of September 2nd, 2022. Another history-changing act has happened. This is what the Prime Minister had said while unveiling the proud new ensign and identity, the flag of the Indian Navy, getting rid of the British era St. George's Cross, which used to adorn it up until now.
इन पंच प्राणों में पहला प्राण है विकसित भारत का बड़ा संकल्प। दूसरा प्राण है गुलामी की मानसिकता का संपूर्ण त्याग। तीसरा प्राण है अपनी विरासत पर गर्व। चौथा और पांचवा प्राण है देश की एकता, एकजुटता और नागरिक कर्तव्य। INS Vikrant के निर्माण और इसकी यात्रा में हम इन सभी पंच प्राणों की ऊर्जा को देख सकते हैं। INS Vikrant इस ऊर्जा का जीवन संयंत्र है।
Now remember that INS Vikrant is now part of the Indian Navy. We'll get you some pictures of the ship. Beautiful images have been coming out of Kochi over the last few days. And in a few days from now, INS Vikrant will sail out from Kochi. It will head out into the Arabian Sea for what is known as a workup. Let's put images of the ship on screen there. The beautiful ship will sail out with its 1,700 strong crew and begin a process where the Indian Navy begins to stretch the ship's legs gets used to all its systems, all its sensors, its electronics, its living quarters. And remember, Akshata, the Indian Navy has already gotten a taste of it because there has been an extensive year-long phase of sea trials when the Navy basically was giving it a test drive. This was an important test drive to make sure that everything was, ship-shape pretty literally, and that the ship was ready for commissioning. And that's what's brought it to this point now. But now it's, if I can call it that, it's simplistic to say the fun and games are over, the simulator is over, the test drive is over. Now you're the owner, now you're in the driver's seat, and now you mean business.
The Navy has been asking for a second aircraft carrier for some time now, Shiv, to ensure that we have all of our seas covered. And this INS Vikrant essentially answers all of their demands, their prayers for a second aircraft carrier. It's a double bonus, of course, that it's completely made in India. Now that INS Vikrant is officially commissioned, the ship will essentially act as a deterrent amid China's growing presence in the Indian Ocean region, Shiv.
Absolutely. And this is a ship, while not particularly pointed at any one Indian adversary, will serve as a huge announcement of India's ability to project power across the Indian Ocean and beyond.
Kerala, Shri Arif Mohammad Khan, Honorable Chief Minister Kerala, Shri Pinarayi Vijayan, Minister of Ports, Shipping and Waterways, Shri Sarbananda Sonowal, National Security Advisor Shri Ajit Doval, माननीय रक्षा राज्य मंत्री Shri Ajay Bhatt, Shri Rajeev Chandrasekhar, MOS for Electronics and Information Technology, Admiral R. Harikumar, Chief of Naval Staff, Shri Madhu S Nair, CMD CSL, यहाँ मौजूद अन्य गणमान्य अतिथिगण, मीडिया के मेरे साथियों, देवियों व सज्जनों, आज इंडियन नेवल शिप विक्रांत की कमीशनिंग के ऐतिहासिक अवसर पर माननीय प्रधानमंत्री जी का हम सबके बीच होना हम सभी के लिए एक प्रसन्नता का प्रसंग है। अपने बिजी शेड्यूल में से समय निकालकर आपने यहाँ अपनी गरिमामयी उपस्थिति प्रदान की है। मैं आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। अमृतकाल के प्रारंभ में INS Vikrant की कमीशनिंग अगले 25 वर्षों में राष्ट्र की सुरक्षा के हमारे मजबूत संकल्प को दोहराती है। INS Vikrant एक एस्पिरेशनल और सेल्फ रिलायंट इंडिया का एक एक्सेप्शनल सिंबल है। यह एक आइकन है राष्ट्र के गौरव का, राष्ट्र की शक्ति का और राष्ट्र के संकल्प का। इसकी कमीशनिंग इंडिजिनस वारशिप और कंस्ट्रक्शन की राह में एक अनप्रेसिडेंटेड अचीवमेंट है।
जैसा कि आप सभी नेवी के ट्रेडिशन से अच्छी तरह अवगत हैं, ओल्ड शिप्स नेवर डाई। 1971 के युद्ध में अपनी शानदार भूमिका निभाने वाले विक्रांत का यह नया अवतार अमृतकाल की उपलब्धि के साथ साथ हमारे फ्रीडम फाइटर्स और ब्रेव सोल्जर्स को भी एक विनम्र श्रद्धांजलि है। साथियों, बदलते समय और परिस्थितियों के अनुसार अनइंटरप्टेड मैरीटाइम ट्रेड के संचालन के लिए भारत के मैरीटाइम इंटरेस्ट को सिक्योर रखना इंडियन नेवी की सिग्निफिकेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी है। मुझे पूरा पूरा विश्वास है कि इस जिम्मेदारी के एग्जीक्यूशन के लिए एयरक्राफ्ट कैरियर से बेहतर माध्यम और कुछ नहीं हो सकता है। भारतीय नौसेना नेशनल अथवा इंटरनेशनल लेवल क्राइसिस में फर्स्ट रेस्पॉन्डर के रूप में हमेशा तैयार रहती है। INS Vikrant की कमीशनिंग से नौसेना की कैपेबिलिटी में और अधिक वृद्धि होगी। मित्रों, INS Vikrant की कमीशनिंग इस बात की पुष्टि है कि आत्मनिर्भर भारत का हमारा प्रयास कोई आइसोलेटेड पॉलिसी नहीं है। यह माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में भारत में हो रहे विशाल ट्रांसफॉर्मेटिव चेंजेस का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। इस विशाल लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए सरकार ने health, education, agriculture, trade, transport, communication आदि समस्त क्षेत्रों में पाथ ब्रेकिंग चेंजेस किए हैं। डिफेंस सेक्टर की बात करें तो सरकार ने defence production policy and export promotion policy में सुधार किए हैं। डिफेंस सेक्टर में FDI की लिमिट को बढ़ाया है और डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर्स डेवलप करने जैसे महत्वपूर्ण प्रयास किए हैं। इसके साथ इस वर्ष कैपिटल एक्विजिशन बजट का 68% यानी लगभग 85,000 करोड़ रुपए डोमेस्टिक इंडस्ट्री के लिए निर्धारित किया जाना, आर्म फोर्सेस और DPSU द्वारा इंपोर्ट्स को मिनिमाइज करने के लिए 3-3 पॉजिटिव इंडिजनाइजेशन लिस्ट जारी किया जाना भी डिफेंस सेक्टर में आत्मनिर्भरता की ओर उठाए गए ये हमारे महत्वपूर्ण कदम हैं। हमारा मिशन केवल मेक इन इंडिया ही नहीं बल्कि मेक फॉर the world है। यह है। पिछले वर्ष में हुए 400 बिलियन डॉलर से अधिक के एक्सपोर्ट इसके प्रमाण हैं। हम जैसे जैसे 5 ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी की ओर तेजी से आगे बढ़ रहे हैं, आने वाले समय में ग्लोबल ट्रेड में हमारा शेयर बढ़ेगा। ग्लोबल ट्रेड में शेयर बढ़ेगा तो इसका एक बड़ा हिस्सा अनिवार्य रूप से मैरीटाइम रूट से होगा। ऐसे में हमारी सिक्योरिटी हो अथवा इकोनॉमिक इंटरेस्ट, दोनों ही दृष्टियों से यह INS Vikrant हमारे लिए अत्यंत महत्वपूर्ण साबित होगा, ऐसा मेरा विश्वास है।
मित्रों, हमारे friendly foreign countries के लिए यह कमीशनिंग एक आश्वासन भी है कि हम हमारी कलेक्टिव सिक्योरिटी की जरूरतों को पूरा करने में पूरी तरह से सक्षम हैं। हम एक free, open and inclusive Indo Pacific में विश्वास रखते हैं। इस संबंध में हमारे प्रयास माननीय प्रधानमंत्री जी के विजन सागर यानी security and growth for all in the region से गाइडेड है। इस ऐतिहासिक अवसर पर मैं इंडियन नेवी और कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड के कोलैबोरेटिव एफर्ट्स की सराहना करता हूं। साथ ही महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट से जुड़े समस्त कर्मयोगियों की भी मैं प्रशंसा करता हूं। Chief of the Naval Staff Admiral R Harikumar और उनकी पूरी टीम की विक्रांत की कमीशनिंग में फोकस्ड एफर्ट्स के लिए मैं सराहना करता हूं। मैं पुनः माननीय प्रधानमंत्री जी के प्रति अपना आभार व्यक्त करता हूं, जिनकी लीडरशिप और डायरेक्शन के चलते आज हम इस मुकाम पर पहुंचे हैं। हम भविष्य में निरंतर आपके गाइडेंस की आशा करते हैं। मैं INS Vikrant के कैप्टन और क्रू के भविष्य के प्रयासों में सफलता की कामना करता हूं। ईश्वर आपको हर परिस्थितियों में अजेय रखें। शं नो वरुणः, may the Lord of the water be auspicious unto us की कामना के साथ मैं अपना निवेदन समाप्त करता हूं। लोका समस्ता सुखिनो भवन्तु। वलरे नन्नी। जय हिंद।
The journey from a dream to deliverance culminates today, right here, right now, in front of us. How fortunate are we to be present here to witness a golden moment for our nation. INS Vikrant is a testimony to the passion and vision of our Navy veterans, a testimony to the relentless pursuit of excellence by our warship designers, a testimony to the years of dedication and shipbuilding expertise of Cochin Shipyard, and a crowning achievement of Indian industry and MSMEs. देवियों और सज्जनों, आधुनिकीकरण और स्वदेशीकरण के मार्ग पर चलते हुए भारतीय नौसेना ने आज एक नए मुकाम को हासिल किया है। भारत सरकार के मेक इन इंडिया और आत्मनिर्भर भारत की नीतियों पर आधारित विकास की नींव अब फलीभूत होते दिखाई दे रही है। तो आइए भारतीय नौसेना के इस सफर को एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म के माध्यम से देखें।
The Prime Minister of India's vision of Make in India and Atmanirbhar Bharat has led to self-reliance on land, at sea, and in the air.
Defence से जुड़ी हर छोटी छोटी जरूरत के लिए विदेशों पर निर्भरता हमारे देश के स्वाभिमान, हमारे आर्थिक नुकसान के साथ ही रणनीतिक रूप से बहुत ज्यादा गंभीर खतरा है। इस स्थिति से देश को बाहर निकालने के लिए 2014 के बाद हमने मिशन मोड पर काम शुरू किया है। बीते दशकों की अप्रोच से सीखते हुए आज हम सबका प्रयास उसकी ताकत से नए डिफेंस इकोसिस्टम का विकास कर रहे हैं।
The course towards Atmanirbharta has been charted by the Government of India's transformational initiatives. Positive indigenization lists promote indigenous development and design. Dedicated defense corridors boost defense production. Increase in FDI through the automatic route enhances access to modern technologies. The iDEX ecosystem supports advanced research and development. Every platform since 2014 has seen increased indigenization, creating greater opportunities for Indian industries both within and outside India. We are now a three-dimensional Atmanirbhar Navy capable of operating across the spectrum of naval operations, from disaster relief to all-out combat. Our transformation from a buyer's to a builder's navy has been inspired by a rich maritime legacy of indigenous design and construction. Today, there are 39 ships and submarines under construction in Indian shipyards. 49 more platforms have been accorded acceptance of necessity. Our future submarine program will be our largest Atmanirbhar project. Being vocal for local has led to innovation and skill development, contributing to Startup India. Atmanirbhar Bharat has not only created robust infrastructure, it has made us think bigger and bolder. What better proof than Vikrant?
Named after our first carrier, the legendary Vikrant, that played a decisive role in 1971, she will be the fourth aircraft carrier to fly the white ensign. Designed by the Indian Navy's Warship Design Bureau and built by Cochin Shipyard Limited, we now belong to a select group of countries with the capability of indigenously designing and building an aircraft carrier. Her 26,000 tons of warship-grade steel has been developed by DRDO and produced by the Steel Authority of India. Vikrant's 76% indigenous content has been achieved through partnerships with over 90 Indian OEMs, more than 100 MSMEs, and over 500 ancillary industries. Above all, Vikrant has provided direct employment for 2,000 personnel in CSL and indirect employment for 13,000 towards plowback effect to the Indian economy.
आपका लक्ष्य होना चाहिए कि भारत का जब अपनी आजादी के 100 वर्ष का पर्व मनाए, उस समय हमारी नौसेना एक अभूतपूर्व ऊंचाई पर हो।
As India powers towards a blue economy, Vikrant will strengthen the Navy's capabilities and be a force multiplier in both defensive and offensive roles.
I now request the commanding officer of INS Vikrant, Captain Vidyadhar Harke, to declare and proclaim the commissioning warrant of INS Vikrant.
Commissioning आदेश। जबकि भारत सरकार ने भारतीय नौसेना पोत विक्रांत को कमीशन करने का निर्णय लिया है, आपको यह निर्देश दिया जाता है कि आप आगे बढ़ के इस युद्ध पोत को सितंबर 2022 के दूसरे दिन पर कमीशन करें अथवा परिस्थिति अनुसार शीघ्र शीघ्र कमीशन करें। भारतीय नौसेना पोत विक्रांत को ध्वज अधिकारी दक्षिण नौसेना कमान के द्वारा प्रशासित किया जाएगा। मेरे द्वारा जारित 2 सितंबर 2022। हस्ताक्षर आर हरिकुमार, एडमिरल, नौसेना अध्यक्ष।
कितना बड़ा दिन है नौसेना के लिए, कितना ऐतिहासिक दिन है हमारे देश के लिए। और अब समय आ गया है उस आवाज को सुनने का जिसने हमारे देश को एक नई दिशा दी है। समय आ गया है उस आवाज को सुनने का जिसने हमारे पूरे देश में, समस्त भारतवासियों के दिल में आत्मविश्वास, प्रेरणा और संकल्प की भावना जागृत कर हमारे पूरे देश को एक लक्ष्य दिया, आत्मनिर्भर भारत। देवियों, सज्जनों और प्यारे बच्चों, जोरदार, दमदार, जानदार तालियों के साथ स्वागत कीजिए भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी।
इस ऐतिहासिक कार्यक्रम में उपस्थित केरला के राज्यपाल श्रीमान आरिफ मोहम्मद खान, केरल के मुख्यमंत्री श्रीमान पिनाराई विजयन जी, देश के रक्षा मंत्री श्रीमान राजनाथ सिंह जी, केंद्रीय मंत्रिमंडल के मेरे अन्य सहयोगीगण, Chief of Naval Staff Admiral R Harikumar ji, MD Cochin Shipyard, सभी विशिष्ट एवं गणमान्य अतिथिगण और इस कार्यक्रम में जुड़े मेरे प्यारे देशवासियों, आज यहां केरला के समुद्री तट पर भारत का हर भारतवासी एक नए भविष्य के सूर्योदय का साक्षी बन रहा है। INS Vikrant पर हो रहा ये आयोजन विश्व क्षितिज पर भारत के बुलंद होते हौसलों की हुंकार है। आजादी के आंदोलन में हमारे स्वतंत्रता सेनानियों ने जिस सक्षम, समर्थ और शक्तिशाली भारत का सपना देखा था, उसी एक सशक्त तस्वीर आज हम यहां देख रहे हैं। विक्रांत विशाल है, विराट है, विहंगम है। विक्रांत विशिष्ट है, विक्रांत विशेष भी है। विक्रांत केवल एक युद्धपोत नहीं है, ये 21वीं सदी के भारत के परिश्रम, प्रतिभा, प्रभाव और प्रतिबद्धता का प्रमाण है। यदि लक्ष्य दुरंत है, यात्राएं दिगंत है, समंदर और चुनौतियां अनंत है, तो भारत का उत्तर है विक्रांत। आजादी के अमृत महोत्सव का अतुलनीय अमृत है विक्रांत। आत्मनिर्भर होते भारत का अद्वितीय प्रतिबिंब है विक्रांत। ये हर भारतीय के लिए गर्व और गौरव का अनमोल अवसर है। ये हर भारतीय का मान, स्वाभिमान बढ़ाने वाला अवसर है। मैं इसके लिए हर एक देशवासी को बधाई देता हूं। साथियों, लक्ष्य कठिन से कठिन क्यों न हो, चुनौतियां बड़ी से बड़ी क्यों न हो, भारत जब ठान लेता है तो कोई भी लक्ष्य असंभव नहीं होता है। आज भारत विश्व के उन देशों में शामिल हो गया है जो स्वदेशी तकनीक से इतने विशाल एयरक्राफ्ट कैरियर का निर्माण करता है। आज INS Vikrant ने देश को एक नए विश्वास से भर दिया है, देश में एक नया भरोसा पैदा कर दिया है। आज विक्रांत को देखकर समंदर की ये लहरें समंदर की ये लहरें आह्वान कर रही है, अमर्त्य वीर पुत्र हो, अमर्त्य वीर पुत्र हो, दृढ़ प्रतिज्ञ सोच लो, प्रशस्त पुण्य पंथ है, प्रशस्त पुण्य पंथ है, बढ़े चलो, बढ़े चलो, बढ़े चलो। साथियों, इस ऐतिहासिक अवसर पर मैं भारतीय नौसेना का, कोचिन शिपयार्ड के सभी इंजीनियर्स, वैज्ञानिकों और मेरे श्रमिक भाई बहनों का अभिनंदन करता हूं, जिन्होंने इस सपने को साकार किया है। केरला की पुण्य भूमि पर देश को ये उपलब्धि एक ऐसे समय पर मिली है जब ओणम का पवित्र पर्व भी चल रहा है। मैं सभी देशवासियों को इस अवसर पर ओणम की हार्दिक शुभकामनाएं भी देता हूं। साथियों, INS Vikrant के हर भाग की अपनी एक खूबी है, एक ताकत है, अपनी एक विकास यात्रा भी है। ये स्वदेशी सामर्थ्य, स्वदेशी संसाधन और स्वदेशी कौशल का प्रतीक है। इसके एयरबेस में जो स्टील लगी है वो स्टील भी स्वदेशी है। ये स्टील डीआरडीओ के वैज्ञानिकों ने विकसित किया, भारत की कंपनियों ने प्रोड्यूस किया। एक युद्धपोत से भी ज्यादा एक तैरता हुआ एयरफील्ड है, एक तैरता हुआ शहर है। इसमें जितनी बिजली पैदा होती है उससे 5000 घरों को रोशन किया जा सकता है। इसका फ्लाइट डेक भी 2 फुटबॉल ग्राउंड के बराबर है। विक्रांत में जितने केबल्स और वायर्स इस्तेमाल हुए हैं वो कोची से शुरू हो तो काशी तक पहुंच सकते हैं।
ये जटिलता हमारे इंजीनियर्स की जीवटता का उदाहरण है। मेगा इंजीनियरिंग से लेकर नैनो सर्किट तक पहले जो भारत के लिए अकल्पनीय था, वो हकीकत में बदल रहा है। साथियों, इस बार स्वतंत्रता दिवस पर मैंने लाल किले से पंच प्राण का आह्वान किया और हमारे हरि जी ने भी इसका उल्लेख किया। इन पंच प्राणों में पहला प्राण है विकसित भारत का बड़ा संकल्प। दूसरा प्राण है गुलामी की मानसिकता का संपूर्ण त्याग। तीसरा प्राण है अपनी विरासत पर गर्व। चौथा और पांचवा प्राण है देश की एकता, एकजुटता और नागरिक कर्तव्य। INS Vikrant के निर्माण और इसकी यात्रा में हम इन सभी पंच प्राणों की ऊर्जा को देख सकते हैं। INS Vikrant इस ऊर्जा का जीवन संयंत्र है। अभी तक इस तरह के एयरक्राफ्ट कैरियर केवल विकसित देश ही बनाते थे। आज भारत ने इस लीग में शामिल होकर विकसित राष्ट्र की दिशा में एक और कदम बढ़ा दिया है। साथियों, जल परिवहन के क्षेत्र में भारत का बहुत गौरवमयी इतिहास रहा है। हमारी समृद्ध विरासत रही है। हमारे यहां नौकाओं और जहाजों से जुड़े श्लोकों में बताया गया है, दीर्घिका तरणी ही लोला, गत्वरा गामिनी तरी ही, जंगाला प्लाविनी चैव धारिणी वेगिनी तथा। ये हमारे शास्त्रों में इतना वर्णन है। दीर्घिका, तरुणी लोला, गत्वरा, गामिनी, जंगाला, प्लाविनी, धारिणी, वेगिनी। हमारे यहां जहाजों और नौकाओं के अलग अलग आकार और प्रकार होते थे। हमारे वेदों में भी नौकाओं, जहाजों और समुद्र से जुड़े कितने ही मंत्र आते हैं।
वैदिक काल से लेकर गुप्त काल और मौर्य काल तक भारत के समुद्री सामर्थ्य का डंका पूरे विश्व में बजता था। छत्रपति वीर शिवाजी महाराज ने इस समुद्री सामर्थ्य के दम पर ऐसी नौसेना का निर्माण किया जो दुश्मनों की नींद उड़ाकर रखती थी। जब अंग्रेज भारत आए तो वो भारतीय जहाजों और उनके जरिए होने वाले व्यापार की ताकत से घबराए रहते थे। इसलिए उन्होंने भारत की समुद्री सामर्थ्य की कमर तोड़ने का फैसला लिया। इतिहास गवाह है कि कैसे उस समय ब्रिटिश संसद में कानून बनाकर भारतीय जहाजों और व्यापारियों पर कड़े प्रतिबंध लगाए दिए गए थे। भारत के पास प्रतिभा थी, अनुभव था, लेकिन हमारे लोग इस कुटिलता के लिए मानसिक रूप से तैयार नहीं थे। हम कमजोर पड़े और उसके बाद गुलामी के कालखंड में अपनी ताकत को धीरे धीरे भुला बैठे। अब आजादी के अमृत काल में भारत अपनी उस खोई हुई शक्ति को वापस ला रहा है, उस ऊर्जा को फिर से जगा रहा है। साथियों, आज 2 सितंबर 2022 की ऐतिहासिक तारीख को इतिहास बदलने वाला एक और काम हुआ है। आज भारत ने गुलामी के एक निशान, गुलामी के एक बोझ को अपने सीने से उतार दिया है। आज से भारतीय नौसेना को एक नया ध्वज मिला है। अब तक भारतीय नौसेना के ध्वज पर गुलामी की पहचान बनी हुई थी, लेकिन अब आज से छत्रपति शिवाजी महाराज से प्रेरित नौसेना का नया ध्वज समंदर और आसमान में लहराएगा।
कभी रामधारी सिंह दिनकर जी ने अपनी कविता में लिखा था, नवीन सूर्य की नई प्रभा, नवीन सूर्य की नवीन प्रभा, नमो नमो नमो, नमो स्वतंत्र भारत की ध्वजा, नमो नमो नमो। आज इसी ध्वज वंदना के साथ मैं ये नया ध्वज नौसेना के जनक छत्रपति वीर शिवाजी महाराज को समर्पित करता हूं। मुझे विश्वास है भारतीयता की भावना से ओतप्रोत ये नया ध्वज भारतीय नौसेना के आत्मबल और आत्मसम्मान को नई ऊर्जा देगा। साथियों, हमारी सेनाओं में किस तरह बदलाव आ रहा है उसका एक और अहम पक्ष मैं सभी देशवासियों के सामने रखना चाहता हूं। विक्रांत जब हमारे समुद्री क्षेत्र की सुरक्षा के लिए उतरेगा तो उस पर नौसेना की अनेक महिला सैनिक भी तैनात रहेगी। समंदर की अथाह शक्ति के साथ असीम महिला शक्ति ये नए भारत की बुलंद पहचान बन रही है। मुझे बताया गया है कि अभी नेवी में करीब 600 महिला ऑफिसर्स हैं, लेकिन अब इंडियन नेवी ने अपनी सभी शाखाओं को महिलाओं के लिए खोलने का फैसला किया है। जो पाबंदियां थी वो अब हट रही है। जैसे समर्थ लहरों के लिए कोई दायरे नहीं होते, वैसे ही भारत की बेटियों के लिए भी अब कोई दायरे या बंधन नहीं है। अभी एक दो साल पहले विमेन ऑफिसर्स ने तारिणी बोट से पूरी पृथ्वी की परिक्रमा की थी। आने वाले समय में ऐसे पराक्रम के लिए कितनी ही बेटियां आगे आएगी, दुनिया को अपनी शक्ति से परिचित करवाएगी।
नेवी की तरह ही तीनों सशस्त्र सेनाओं में युद्ध भूमिकाओं में महिलाओं को शामिल किया जा रहा है। उनके लिए नई जिम्मेदारियों के रास्ते खोले जा रहे हैं। साथियों, आत्मनिर्भरता और आजादी को एक दूसरे का पूरक कहा जाता है। जो देश जितना किसी दूसरे देश पर निर्भर है, उतना ही उसके लिए संकट है। जो देश जितना आत्मनिर्भर है, वो उतना ही सशक्त है। कोरोना के संकट काल में हम सभी ने आत्मनिर्भर होने की इस ताकत को देखा है, समझा है, अनुभव किया है। इसलिए आज भारत आत्मनिर्भर होने के लिए पूरी शक्ति से काम कर रहा है। आज अगर अथाह समंदर में भारत की ताकत का उद्घोष करने के लिए INS Vikrant तैयार है, तो अनंत आकाश में यही गर्जना हमारे तेजस कर रहे हैं। इस बार 15 अगस्त को पूरे देश ने लाल किले से स्वदेशी तोप की हुंकार भी सुनी है। आजादी के 75 साल बाद सेनाओं में रिफॉर्म करके भारत अपनी सेनाओं को निरंतर आधुनिक बना रहा है, आत्मनिर्भर बना रहा है। हमारी सेनाओं ने ऐसे उपकरणों की एक लंबी लिस्ट भी बनाई है जिनकी खरीद अब स्वदेशी कंपनियों से ही की जाएगी। डिफेंस सेक्टर में रिसर्च और डेवलपमेंट के लिए 25% बजट भी देश की यूनिवर्सिटीज और देश की कंपनियों को ही उपलब्ध कराने का निर्णय लिया गया है। तमिलनाडु और उत्तर प्रदेश में दो बड़े डिफेंस कॉरिडोर भी विकसित हो रहे हैं। डिफेंस सेक्टर में आत्मनिर्भरता के लिए उठाए जा रहे इन कदमों से देश में रोजगार के अनेकों नए अवसर पैदा हो रहे हैं। साथियों, एक बार लाल किले से मैंने नागरिक कर्तव्य इसकी भी बात कही है, इस बार मैंने उसको दोहराया भी है। बूंद बूंद जल से जैसे विराट समंदर बन जाता है, वैसे ही भारत का एक एक नागरिक वोकल फॉर लोकल, अगर वोकल फॉर लोकल के मंत्र को जीना प्रारंभ कर देगा तो देश को आत्मनिर्भर बनने में अधिक समय नहीं लगेगा। जब सभी देशवासी लोकल के लिए वोकल होंगे तो उसकी गूंज सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में सुनाई देगी। और देखते ही देखते दुनिया के जो भी मैन्युफैक्चरर होंगे उनको भी मजबूरन भारत में आकर के मैन्युफैक्चरिंग के रास्ते पर चलना पड़ेगा। ये ताकत एक एक नागरिक के अपने आप में तजुर्बे में है। साथियों, आज जिस तेजी से वैश्विक परिवेश बदल रहा है, वैश्विक परिदृश्य बदल रहा है, उसने विश्व को मल्टीपोलर बना दिया है। इसलिए आने वाले समय में भविष्य की गतिविधियां और सक्रियता का केंद्र कहां होगा, ये भविष्य दृष्टि बहुत जरूरी हो जाती है। उदाहरण के तौर पर पिछले समय में इंडो पैसिफिक रीजन और इंडियन ओशन में सुरक्षा चिंताओं को लंबे समय तक नजरअंदाज किया जाता रहा, लेकिन आज ये क्षेत्र हमारे लिए देश की बड़ी रक्षा प्राथमिकता है। इसलिए हम नौसेना के लिए बजट बढ़ाने से लेकर उसकी क्षमता बढ़ाने तक हर दिशा में काम कर रहे हैं। आज चाहे ऑफशोर पेट्रोल वेसल्स हो, सबमरीन्स हो या एयरक्राफ्ट कैरियर्स हो, आज भारत की नौसेना की ताकत अभूतपूर्व गति से बढ़ रही है। इससे आने वाले समय में हमारी नेवी और मजबूत होगी।
ज्यादा सुरक्षित सी लेन्स, बेहतर मॉनिटरिंग और बेहतर प्रोटेक्शन से हमारा एक्सपोर्ट, मैरीटाइम ट्रेड और मैरीटाइम प्रोडक्शन भी बढ़ेगा। इससे केवल